ऑलराइट, तो उस पर ज़्यादा फोकस करो जो तुम्हारे हाथ में भी टाइम अवेलेबल है, दैट इज मोर इम्पोर्टेंट। एक बार इनका ग्रुप में डालो तो मैसेज ज्वाइन करो, क्या इनको बोलना भी पड़ता है फर्स्ट डे पे टाइम पे आओ। इधर क्या अपना ग्रुप, हम्म, ठीक है। ऑलराइट, <clears throat> तो whatever time you have in hand right now उस पर अच्छे से फोकस करो। एक सिंपल कहूंगा, देखो सबसे बड़ी गलती इंटरमीडिएट का वही होता है, which I tell all the students regularly, कि you underestimate inter. Okay, foundation तक एवरीथिंग लुक्स इजी, सिंपल हो जाता है मैनेज, स्पेशली जो बॉर्डर पे पास होता है तो हो जाता है फाउंडेशन, बट इंटर वैसा नहीं है कि हाँ भाई टाइम पास टाइम पास में बॉर्डर पे पास हो गया। मैंने खुद छह अटेम्प्ट दिए इंटर क्लियर करने के लिए, तभी के टाइम पे पी टू था, फोर्थ अटेम्प्ट में ग्रुप टू निकला क्योंकि मेरे को अकाउंट्स पसंद नहीं था, और सिक्स अटेम्प्ट में मैंने बीच में जॉब वगैरह भी किया, तब मेरा पी ग्रुप वन निकला। उसके मतलब तीन साल गए मेरे इंटर में, और मेरे time articleship I could start only after clearing both the groups, तो मेरे तीन साल गए, but I am not telling you तुमको तुम्हारे भी तीन साल जाने चाहिए। और फाइनल में भी मुझको अटेम्प्ट लगे, तो आई एम नॉट, मतलब इन अ वे, एक minute Nidhi, you can stop the video, hmm या ठीक है। तो ऐसा नहीं कि तुमको भी बहुत सारे अटेम्प्ट लगने चाहिए, I am not saying that. The thing is कि अटेम्प्ट कब नहीं लगेंगे, एंड तुमको ये मई जून क्या बोलते हैं उसको, मई नवंबर, मई नवंबर के साइकिल से निकलना पड़ेगा। ओके, तो ऑलरेडी एक बार तुमको लग चुकी है उसका हवा अटेम्प्ट्स की। होता क्या है, टाइम बहुत कम मिलता है, then again you have to focus back only on one group. फिर से जब एग्जाम हो जाती है यू वांट टू एंजॉय, और यू नो फिर से डिस्ट्रैक्शन होता है, then again one group is pending, फिर से जो एग्जाम दिया उसका रिजल्ट निकल गया, अच्छी बात है, नहीं निकला तो फिर से प्रेशर। तो you'll be playing with this May and November का cycle, which is not good thing, है ना। तो how to avoid from the type, या फिर हाउ टू गो, मतलब you can say escape that. उसके लिए फाइनल की, फाइनल में भी मैंने वही रियलाइज किया, एक ही चीज रियलाइज होती है मुझको बच्चों कि एग्जाम कब क्लियर होती है, only when you have done sufficient studies, पढ़ाई उसके लिए डेडिकेशन और ऑनेस्टली उसका रिस्पेक्ट, कोर्स को उसका रिस्पेक्ट दिया, then the result is positive. So the first error I think I always tell you is underestimating, underestimating this course. Okay, intermediate के इंटरमीडिएट निकल जाता है तो फाइनल निकल जाता है, intermediate becomes a big challenge at times. तो प्रॉपर प्लानिंग करना, दैट्स व्हाई मैंने कुछ कुछ स्टूडेंट्स को भी बताया कि अगर कर रहे हो तो एक ग्रुप दिया तो भी, एक ग्रुप भी दे रहे हो तो भी ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है, there is no harm, there is no loss of ego और any problem even if you give one group at a time, because at least तुम डेडिकेटेडली उतना कर रहे हो। तो वट एवर सूट्स यू, तुम्हारा जो भी अटेम्प्ट रहेगा, because most of you are my students, पिछले अटेम्प्ट करेंगे, एक दो साल पुराने रहेंगे, जो भी रहेगा, इंटर तुमने मेरे साथ किया है नहीं किया, that is all you, that is now different, उसका कुछ लेना देना नहीं है अभी।
पर तुमको जो सूट हो रहा है, एक ग्रुप अगर मान लो एक ग्रुप करना है तो एक ग्रुप अच्छे से इज्जत में करना, ठीक है। That is one thing I will say कि सच, I mean first of all decide कि what group you want to plan, that is one thing. And secondly कि ऑलरेडी जो, जो तुमको एक्सपीरियंस है एग्जाम का, use that experience in a way, मतलब प्लीज चेक करो कि बाकी, बाकी के बच्चे भी पास हो रहे हैं तो हम why are we not clearing, तो उसका कुछ ना कुछ डेफिनेटली कुछ रीजन है। And the reason I tell you particular एक या दो सब्जेक्ट्स है जो तुम्हारे इतने कंफर्टेबल तुम लोग उसके साथ नहीं हो। इट कैन बी एनीथिंग। अगर अभी फिलहाल लॉ में हो तो शायद ऐसा हो सकता है कि इनकम टैक्स, इनकम टैक्स शायद नहीं जा रहा है, नहीं तुम तुमसे वो क्या बोल रहे हो ग्रिप आ रहा है उसके ऊपर, होता है ऐसा। मतलब मैं लिटरली एग्जाम में जा रहा था, आई रिमेंबर, एंड मुझको एच आर ए के प्रोविजन पता नहीं, कुछ पता नहीं, तो बहुत कैजुअली मैंने एग्जाम दिया। Literally I have been that student कि मैंने बहुत लिटरली बहुत आराम, क्या बोलते हैं उसको, बहुत कैजुअली एग्जाम्स दिए। एंड देन आई रियलाइज यार मेरे बाकी फ्रेंड्स पास हो रहे हैं, मैं नहीं कर रहा हूँ। And every attempt I used to realize I am not giving my hundred percent. I am telling you that sincerely, genuinely. I was also under depression because of the same thing. I did not realize that I was under depression. But when I used to cry randomly, तब मुझे समझा रहा I am not correct, I am not okay in this thing. But you should not go through that, है ना, कि ये भी मेरे साथ होना चाहिए। तो फर्स्ट थिंग इज अपनी कैपेसिटी समझो, that is one thing. CA करना है ये तो श्योर है, तो उसके लिए मुझे सीरियसनेस डेडिकेशन चाहिए। I am telling you that seriousness है डेडिकेशन चाहिए, वरना बच्चों वो इट बिकम्स डिफिकल्ट। ओके, तो तुम्हारे वीकेंड्स के जो भी रहेंगे वो भी यूटिलाइज करो। अभी परसों जो भी मुझको स्टूडेंट्स मिलके गए, मैंने उनको बोला है make a proper time table of fourteen hours. तो बोले सर फोर्टीन आवर्स पॉसिबल है? पॉसिबल है। ओके, मेरे पिछले बैच के स्टूडेंट्स भी मतलब सुबह तीन या चार बजे उठ के भी पढ़ाई करते, शाम के छह सात बजे तक करते, बस उसके बाद नहीं करते, बट चार बजे उठ के भी पढ़ाई चालू कर देते हैं। अब सबसे चार बजे उठना तो नहीं होता है, but whatever time you start your studies with, I am telling you next three months till whatever mid of May गायब हो जाओ लोगों के लिए, लिटरली। तुम्हारा स्नैपचैट, इंस्टाग्राम कुछ भी रहेगा, you need that sacrifice, I am telling you that, है ना। Whatever time you have now, गायब हो जाओ, बेस्ट ना। अगर बेस्ट देने के बावजूद अगर नहीं होती चीज, देन वी कैन से हम ठीक है समथिंग इज डिफरेंट, ओके, यहाँ पे हम लोग कुछ अलग ही मतलब देखते हैं। But first and foremost is, are you satisfied with your own studies and with your own मेहनत? तुमने बच्चों तुम्हारे फ्रेंड्स पास होते हुए देखे हैं, but you have also seen them exam के एक या दो महीने पहले उन्होंने क्या मेहनत किया है। वो लोग मुझको टेल मी, इंटरमीडिएट में कोई भी टाइम पास से पास हुआ था कि तुम्हारे कोई भी फ्रेंड्स? डिफिकल्ट है बच्चों, ऐसा कभी भी नहीं हो। They have given their best. कोई जो आवाज किसी का चल म्यूट कर दो।
ओके, तो they have given their best ना बच्चों, इसलिए I am telling you give your best. उसके तुमको जो सेटिस्फेक्शन उससे मिलेगा ना, that is again compare to that nothing, है ना। हमको भी पास होना है, उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, घिसना पड़ेगा, इतना याद रखो। So even if I am starting off as of today, हम लोग कंसेप्ट करेंगे, बहुत सारी चीजें करेंगे, उसमें टाइम लग जाएगा एक डेढ़ महीना हमारा, what ever that I mean, हम लोग तो सिलेबस कवर करेंगे, but give your best. 49 hours का टाइम टेबल करो अलॉन्ग विद द क्लासेस के साथ, जो भी तुम्हारा है काउंट दैट, उसका कोई इशू नहीं है, but give it, give it your best shot. समझा? क्लियर? तो ये चीजें मैं तुम्हारा रोज रोज तो डिस्कस नहीं करूंगा कि तुमने खुद को मोटिवेट रखना चाहिए, खुद करना चाहिए। मतलब मैं खुद भी ये चीजें करता था कि I to keep myself, मतलब I to keep a playlist for me motivational songs का, ओके। और जब भी टाइम रहता है I to go to classes for fast track batches, revision classes, कुछ भी रहेगा, I to keep myself motivated, songs, motivational songs सुन सुन के। तो ऐसे भी मतलब तरीके हैं तुम, तुम खुद को ही मोटिवेट रखो, समझा एवरीबॉडी? क्लियर? तो इसमें एग्जाम्स देने के लिए तुम्हारे, तुम ही जाने वाले एग्जाम्स देने के लिए, है ना। तो जब पास होते तो अच्छा लगता है, जब बुरा होता है तो खुद को ही बुरा लगता है ना, बहुत बुरा लगता है, इजंट इट? या तो please give your best is what I will say. चलेगा? और कुछ रहेगा तो obviously you can always stop me in the between and we can have a discussion, I mean at least about the concept. बाकी कुछ रहेगा पर्सनल चीजें we will discuss after the batch, because everybody's time is important. जब भी क्लास रहेगा तो please see to it that you are joining ASAP, because I will not be able to wait for everybody, because अभी this is not a regular batch, this is a बच्चों फास्ट ट्रैक बैच, तो we have to honour everybody's time over here. Clear clear? So please be sincere, regular, और जो भी बोलूं मैं वो तो करो ही करो क्लास के साथ, उसके अलावा extra whatever you doing I will be guiding you whenever required. ठीक है एवरीबॉडी? तो whatever is happened has happened, let us kind of like a phoenix restart the studies, और हम इसमें क्लियर करेंगे, है ना। तो ये दिमाग में रखो। बहुत सारे लोग दो ग्रुप से एक ग्रुप पे शिफ्ट हुए हैं, पर इनफैक्ट वो बात अच्छी है कि तुमको एक्सपीरियंस भी है, तुमको समझ सके तुम्हारी गलतियां कहाँ कहाँ हुई। आई होप सो इतना तुमको समझ रहा है। But main thing is sincerity is most important, most important. Sincerity रहेगी तो अपने आप तुम्हारा डेडिकेशन भी आ जाएगा, है कि नहीं? यस, चलिए चलेगा। So I hope you are committing yourself for next whatever time is there till examinations, and you will be sincere. उसके बाद रिजल्ट नेगेटिव लगता है या फिर कुछ भी रहेगा, व्हाटएवर हैपेंस बच्चों, that is completely not in our control. From our side we will give our best. You have cleared CA foundation, so you have the capability. Let me tell you that also, you have the capability, है ना। तभी भी तुम्हारा 30, 35, 40% लगा रहेगा रिजल्ट फाउंडेशन का। यू क्लियर्ड ना, यस और नो? तो why can't you clear intermediate? Tell me this. You will.
provided you give your best. Understood everybody? Yes. चलो ग्रुप वन की अगर मैं फिर से बात करूँ, you are already used to it, I mean you know that. अगर मैं प्रायोरिटी बात करूँ, इनकम टैक्स जीएसटी में लग जाती है, है कि नहीं? तो वहाँ पे बहुत टाइम जाने वाला है तुम्हारा इनकम टैक्स जीएसटी करते करते। इतना सारा सिलेबस सौ मार्क के लिए, हाँ या ना? लॉ का सिलेबस इज मॉडरेट, सौ मार्क के लिए। यस, चलिए Divya, it's going to be Hindi English, मुझे English mix, okay okay fine. But again अगर मैं टाइम की बात करूँ, how to break up your day, you can take three to four subject in a day, very much possible. Yes, तो लॉ के लिए अगर बैच के बाद, अभी बैच तो चल रही है, बट जब भी बैच उसके बाद हो जाएगी, again make a proper time table of fourteen hours, clear clear, and you can break up your day. Let us say अगर मैं रेशियो की बात करूँ, ratio it can be three to four hours for income tax GST, correct, two hours costing, two hours accounts, and maybe one and half hour law. Clear clear everybody, समझे सब लोग? अरे हाँ या ना? तो लॉ को टाइम कम लगेगा, पर वो भी तो सौ मार्क के लिए। तो एडवांटेज क्या है इसका फिलहाल तो भी कि कम टाइम में सौ मार्क है। You just compare for a minute law and income tax GST. Law तुमको वन हाफ तो लगेगा इनकम टैक्स जीएसटी के टाइम के हिसाब से। जब तुम्हारे बैचेस भी थे, income tax was three and half hours almost and law was two hours, वो भी टाइम पास करते करते दो घंटे होता है, इफेक्टिवली पढ़े तो डेढ़ घंटे की होती है, हाँ या ना? करेक्ट लिया? तो लॉ को कम टाइम में तुम्हारे सौ मार्क है, इनकम टैक्स जीएसटी इतना पढ़ने के बाद भी सौ मार्क है, तो it is obviously a better deal when you are doing dealing with law. Pass तो हमको इनकम टैक्स जीएसटी में भी अच्छे मार्क्स से होना है, करेक्ट लिया? बट लॉ बच्चों में पॉसिबिलिटी है to go beyond sixty plus. I am telling you, मेरा एग्जांपल है सीए फाइनल का ग्रुप वन में तभी लॉ था, in one of the attempts I got exemption in law. अगला अटेम्प्ट खराब पेपर आया था लॉ का, और उसको एग्जेम्पशन था तो मेरा ग्रुप वन ऑब्वियसली निकल गया। मतलब अगले अटेम्प्ट में I cleared CA, I cleared both my groups and in single, मतलब not single attempt, not first attempt, but in one attempt, next attempt में, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी एडवांटेज था लॉ का बच्चों एग्जेम्पशन का। तो even this is very much possible, sixty above बच्चों is possible. Clear? Correct correct लियो। लॉ में चाहिए क्या? पेपर सभी बहुत बार सिंपल सिंपल नहीं आ रहे। क्वेश्चन नंबर वन में बच्चों कभी कभी बहुत, मतलब question number one of every paper is always you know is little bit tricky, tough, है कि नहीं? पर बाकी के तुम्हारे पास है ना क्वेश्चंस करने के लिए, ninety, ninety, ninety five marks के तो है, नाइनटी मार्क्स के तो है अटेम्प्ट करने के लिए। What you require in law, वो पहला वाला कंसेप्ट क्लैरिटी, करेक्ट लिया? इसलिए हम यहाँ पे फास्ट ट्रैक रिवीजन ही करने वाले हैं, यस, ताकि तुम्हारे कंसेप्ट क्लियर हो। अगर नहीं थे obviously ask me in the class, there is no problem about it, इसीलिए अपन ने बैच चालू किया ये, करेक्ट लिया? Second is writing practice along with presentation. जो सीए फाउंडेशन लॉ के टाइम से तुमको बता रहा, लिखो लॉ को, लिखो बार बार, ओके। और third, you require to, you need to read बच्चों, definitely you need to read MTP, RTP, PYQ. बोलते सब लोग है, किया कितने लोगों ने? जब बच्चे फेल होके आते हैं, मैं फर्स्ट क्वेश्चन उनको ये पूछता हूँ, आईसीएआई का एमसीक्यू बुकलेट सॉल्व किया क्या? More than half of them से नहीं किया। Then I ask क्यों नहीं किया? सर मैं मेरे खुद के स्टडीज में बिजी था, हमारे क्लास में जो दिया था हम लोग वही कर रहे थे, whatever it is, X Y Z reasons. पर पहले प्रायोरिटी बच्चों, I have told you since CA foundation law, first priority always give is to ICAI study material. तो मैं फिलहाल, फिलहाल तुमको मैं मेरे मटेरियल से पढ़ाऊंगा भी पढ़ाऊंगा, but I have told you we will be dealing with ICAI study material also. जहां जहां कम पड़ेगा, कुछ भी एक्स्ट्रा रहेगा, we will that, we will do that as well. And this what I am telling you, ICAI study material, M-, MTP, RTP, PYQ, ICAI, your MCQ booklet, correct, for all subjects now. जब तक ये करते नहीं हो एग्जाम का फॉर्म भी मत भरना, एग्जाम को जाओ भी मत, मैं कह रहा हूं, करेक्ट क्लियर? जब तुम्हारा एग्जाम अभी मई में है, जब भी एग्जाम है तुम्हारा, try to finish all of this, whatever I said, MTP, RTP, PYQ, booklet by maximum of 10th of April. Clear? All of you. ये नहीं करते, make it a time table, तुम्हारे सामने वो टारगेट होना चाहिए। ओके एवरीबॉडी, ये तुम्हारे सामने बच्चों टाइम टेबल होना चाहिए और तुम्हारे टाइम टेबल में प्लान होना चाहिए कि मेरा कब तक ये सब कवर हो रहा है, सब्जेक्ट वाइज। Understood everybody? ये नहीं करोगे, I am, I am now sincerely I am telling you, honestly I am telling you, नहीं करोगे तो कोई फायदा नहीं फिर इतना पढ़ने का फिर से, ठीक है? मतलब मैं तुमको वही कह रहा हूँ कि तुम खुद को तैयार करो, make yourself eligible first of all to clear and then we will score, right? Impossible नहीं है to get above 60 even in law, but हमारा अटेम्प्ट, हमारा प्रिपरेशन बच्चों वो लेवल का होना चाहिए, है कि नहीं? यस, तो करेंगे हम लोग, सिंसियरली करना, बस मैं इतना ही कर रहा हूँ। Understood everybody? फिलहाल सिलेबस को आई होप तुमको पता है, मतलब I hope so, इतना भी बकवास अटेम्प्ट नहीं था पिछला तुम्हारा जो भी रहेगा। तो we have 10 chapters in law, right? Almost अगर तुम बोलोगे तो कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट, कौन सा सेक्शन इंपॉर्टेंट, उसमें ज्यादा जाने के फिलहाल पॉइंट नहीं है। Will be doing almost everything, correct everybody? But हाँ, अगर तुम देखोगे डिवीजन, तो फिर से तुम्हारे स्टार्टिंग के जो 3 चैप्टर है तुम्हारे यहाँ पे 3-4, उसका ऑलमोस्ट बच्चों वेटेज, ऑलमोस्ट बच्चों हर 3-3 चैप्टर्स का वेटेज इज इक्वल। ओके, यहाँ पे तो तुम्हारे यहाँ पे स्टार्टिंग के जो 4 चैप्टर्स है उसका वेटेज थोड़ा सा अलग है, but it is almost again equal to next 3 chapters, 5 6 7, and again 8 9 10, almost same ही सेम है। तो मतलब बहुत, एक हाथ कोई चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट ऐसा नहीं होगा अपने लिए, ठीक है? तो एवरीथिंग इज इंपॉर्टेंट. Yes, sections कुछ कुछ रहेंगे जो ज्यादा इंपॉर्टेंट, उसके ऊपर ज्यादा क्वेश्चन आ चुके हैं, और कुछ कुछ जिसके ऊपर कभी आए भी नहीं, तो हम वहां पे ज्यादा टाइम पास नहीं कर, नहीं करेंगे। यस क्लियर? कुछ कुछ लोगों ने मुझको बोला सर वो तुम्हारा लॉ का पेपर का question number 1 out of syllabus था। It was not out of syllabus. Debenture का जो क्वेश्चन था कि डिबेंचर कितने हम लोग इशू कर सकते हैं, that was not out of syllabus. That question is not available in study material. Same to same question available नहीं है, ना ही एमटीपी आरटीपी उन्होंने क्रिएट किया नया question, but concept study material में है।
along with rules and everything, सब कुछ अवेलेबल है। कहाँ पे? आईसीएआई स्टडी मटेरियल में। सेक्शन नंबर 71 हम जब डिबेंचर्स का करते हैं उसमें आता है वो रूल्स। क्लियर एवरीबॉडी? और एज तुम्हारे अगले महीने तक जब भी तुम्हारे पास सजेस्टेड अवेलेबल हो जाता है आईसीएआई का स्टडी मटेरियल, आईसीएआई का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का, you can compare that how to solve that question also. Clear? तो यस, 5 मैक्सिमम 10 मार्क्स का बच्चों आउट ऑफ, मतलब आउट ऑफ द बॉक्स कुछ तो आता है, ठीक है, बहुत ही थोड़ा अलग आ गया, but apart from that you have remaining also. और ऐसा भी नहीं you can't write anything about it, you can write something about it ना। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट बच्चों ऑलवेज राइट 100 मार्क्स का तो तुम्हारा चाहिए, मतलब चाहिए। क्लियर? चलो अगर भी अगर फिलहाल मैं ये 10 चैप्टर्स की बात करूं, how am I going to break it down, let me just tell you that. Chapter number 1 preliminary, correct लिया, 5 deposits, 6 charges and this one 8 dividend. Okay, 10 में से बच्चों 4 चैप्टर्स फटाफट हो जाएंगे तुम्हारे। Okay everybody, preliminary, deposits, charge and dividend. चलेगा, समझा सभी को? आई होप एटलीस्ट सभी के पास दो बेसिक चीजें हैं। एक तुम्हारा जो भी स्टडी मटेरियल तुम लास्ट अटेम्प्ट जहां से पढ़ाई किया है वो तुम्हारे पास है, है ना, study material whatever you are referring. So I will not suggest और recommend to change your notes, no. Okay, notes वही रखो, whatever you are using that is also completely fine. But second चीज तुम्हारे पास आईसीएआई स्टडी मटेरियल होना जरूरी है। लेटेस्ट रहेगा तो गुड, नहीं रहेगा तो भी हम लोग रेफर करेंगे, जहां जहां चेंजेस रहेंगे you can incorporate the changes. Understood everybody? That's fine. बोलो ओके, हम लोग आगे बढ़े एवरीबॉडी, बोलो फटाफट, चलेगा? सिंसियरली करेंगे ना, सिंसियरली करेंगे तो ही बच्चों हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है, वरना कोई फिर फायदा नहीं है। ओके, आगे बढ़े, चलो। तो अनदर थिंग जो जो मैं बीच में तुम्हारे साथ शेयर करूंगा, और एक मेरे पास बुकलेट है, I will share this also on the group, summary booklet of all the form numbers and the due dates. काम में पड़ता है कि बुकलेट में अभी कभी कभी होता है जीएसटी में बच्चों लोग कभी कभी फॉर्म नंबर पूछते हैं कि ये फॉर्म किसके लिए, वो फॉर्म किसके लिए, उसका रूल, उसका ड्यू डेट वगैरह क्या है, जीएसटी में पूछते हैं। अगर कोई चीज आईसीएआई स्टडी मटेरियल में है, I am telling you this, अगर कोई चीज आईसीएआई स्टडी मटेरियल में है, कोई भी एबीसी एक्स वाई जेड भी रहेगा, छोटे छोटी चीज, उसके ऊपर बच्चों क्वेश्चन बन सकता है। It can be in MCQ और it can be in direct question also, regular question also. तो तुम्हारे स्टडी मटेरियल में बच्चों बहुत सारे फॉर्म्स भी दिए गए हैं, ओके, ये सब अलग अलग form, P S six, P S two, जो कुछ भी रहेगा, ओके, बहुत सारे फॉर्म नंबर्स है। तुमने किया था नहीं किया था लास्ट टाइम उसको पता नहीं, ओके, बट ये फॉर्म नंबर्स है। It is for what purpose, correct, उसका ड्यू डेट क्या है कि कब तक उसको भरना है, okay, due date, okay everybody, और उसका रेलेवेंट सेक्शन नंबर या फिर रूल्स कौन सा एप्लीकेबल होता है, दैट बच्चों इसका भी एक बुकलेट है, this also I will share it with you on the group. Clear everybody? Use it, print it out if you want, you can take a print of it and use it also. कितना बस 6 पेजेस का है, but it covers all of your entire study material, ICAI का study material, okay, till the end of chapter audit वाला भी। ओके ऑल ऑफ यू, आगे बढ़े, चलो।
That I will share after the syllabus is over. तो पूरा अपना ये होने के बाद, बैच होने के बाद एंड में will be practicing this MCQs also, समझा? तो अपने आप तुम्हारा आईसीएआई स्टडी मटेरियल का जो मैं तुमको बोला कि एमसीक्यूज करो, तो इनकम टैक्स के भी करना, जीएसटी के भी करना, एटलीस्ट पेपर नंबर फोर तो खुद कर लो। I am not taking a batch of income tax and GST for fast track right now, but at least law का तो अपन कर लेंगे, समझा एवरीबॉडी? तो इसका प्रिंट आउट तुम लोग बाद में एक बार ले लेना, ठीक है? ये बड़ा है वैसे, बट इसका this is available obviously on ICAI website. That printout you can keep with you, and then we will be solving it together also. Understood all of you? समझे? या आगे बढ़ूं मैं? चलो ठीक है, लेट्स स्टार्ट एवरीबॉडी। चलो section one, short extent commencement applications, उसमें कभी भी क्वेश्चन ऐसा आया ही नहीं है। बस वो क्या कहता है, ओके रेडी ना एवरीबॉडी? वो बस क्या कहता है बस सेक्शन वन कि कंपनी किस किस के ऊपर एप्लीकेबल है, it is applicable all over India, वो भी ठीक है। It is applicable on all the companies जो कंपनी ट्वेंटी थर्टीन के अंदर इनकॉर्पोरेट हुआ है, या फिर पुराने नाइनटीन फिफ्टी सिक्स या फिर उसके भी पहले कोई भी कंपनीज के अंदर एक्ट के अंदर इनकॉर्पोरेट किया, दैट इज अगेन ठीक। अगेन जो स्पेशल बिजनेसेस है उसके ऊपर एप्लीकेबल है जब तक दोनों में कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। कौन सा? Companies act and special act, correct? Who will override who? Special act बच्चों विल ओवरराइड कंपनीज एक्ट, जहां जहां उनमें कॉन्फ्लिक्ट है, करेक्ट एवरीबॉडी? ओके, कौन सा कौन सा बच्चों स्पेशल कंपनीज, कौन सा कौन सा स्पेशल बिजनेसेस है, फटाफट बताओ। Insurance, electricity, banking, correct और नो? इंश्योरेंस, इलेक्ट्रिसिटी, बैंकिंग, ये तुम्हारे स्पेशल जो भी कंपनीज है उनके ऊपर ये पर्टिकुलर एक्ट तुम्हारे एप्लीकेबल होते हैं। एंड अगर उनको कुछ कॉन्फ्लिक्ट आता है कंपनीज एक्ट के साथ, special acts will override companies act जहां जहां इनकंसिस्टेंसी है। Clear all of you? मान लो तुम्हारा शेड्यूल थ्री है, तुम्हारे कुछ फाइनेंशियल्स है, कुछ डिस्क्लोजर्स है, तुम्हारे स्पेशल एक्ट ने नहीं बोला, या फिर स्पेशल एक्ट ने बोला कि ऐसा ऐसा करो और कंपनीज एक्ट बच्चों कुछ और कह रही है, तो बच्चों special act will win over और override the companies act. Clear clear everybody? Okay, आगे बढ़े। यस, चैप्टर वन में तुम्हारा है क्या बच्चों? मेनली डेफिनेशन तो है, है ना, तो वही तुमको हमको अच्छे से याद रखने हैं। चलो आगे बढ़े हम लोग। फर्स्ट वन, रेडी और नो? याद आ रहा है कि नहीं? And you can unmute and answer also. चलेगा बच्चों? रेडी ना? चलो पहला वाला associate company, you can keep your study material with you, ICAI वाला भी चलेगा। चलो लेट्स ऑल्सो, अगर मुझको लिखना कुछ रहा तो मैं यहाँ पे कुछ लिख दूंगा नोट्स वगैरह, ठीक है? चलो एसोसिएट कंपनी, हम्म, रेडी बच्चों? एसोसिएट कंपनी, उसमें तुम्हारा होना क्या चाहिए? दो चीज है, एक तो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, हाँ या ना? I am writing in short, As well as बच्चों it includes which one? JV, joint venture company. हाँ या ना? अगर तुम्हारे ये दो लोग हैं, ये तुम्हारे इसमें दो कोई भी तुम्हारे दो क्राइटेरिया सेटिस्फाई होता है तो we'll call it as associate company. Yes clear? JV समझते हैं, जॉइंट वेंचर है ना, एक साथ कोई ना कोई बिजनेस कर रहा है। बट देन अगेन आगे जाके बच्चों पूछा कि व्हाट इज सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, ये भी है तुम्हारा केस। तो बच्चों व्हाट इज सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, कितना तुम्हारा वोटिंग पावर होना चाहिए, वोटिंग राइट्स कितना होना चाहिए, कम से कम 20%। Correct clear? Can I ask you another question in this? तुम्हारा significant influence voting rights 20% minimum होना चाहिए, मैक्सिमम कितना हो सकता है? यू शुड आंसर बच्चों। नहीं पता तो बोलो नहीं पता, और गेस करना तो गेस करो, तुम्हारी मर्जी, बट बी इंटरेक्टिव। बोलो फटाफट, नहीं पता तो बोल दो नहीं पता, कोई प्रॉब्लम नहीं। वोटिंग राइट बच्चों मैक्सिमम कितना जा सकता है फॉर एसोसिएट कंपनी का? ओके, अनलिमिटेड तो नहीं जाएगा वो, वरना वो तुम्हारा कंप्लीटली होली ओन्ड सब्सिडरी बन जाएगा। I hope first of all तुमको समझ रहा है कि अगर मान लो A company is holding in B company, है ना, तो उसकी बात कर रहे हैं। अगर बच्चों ए कंपनी ने बी के अंदर let us से 20% होल्ड कर लिया, हाँ या ना, then B will be associate of A. जरा तो समझा ना? ओके ठीक है, okay fine fine, okay I got answer, okay Porwal, Akshata, ठीक है। 100% बच्चों answer is not correct because अगर मैं यहाँ पे लिखूं, ओके इन दैट केस बच्चों बी क्या बन जाता है, wholly owned subsidiary. Okay fine, no issues. इसलिए अच्छा कि तुम लोग बच्चों बैच में हो तो ध्यान देना, एसोसिएट कंपनी के साथ क्या नहीं चलता है, which company will not be treated as joint, will not be treated as associate company. Okay, pay attention. So I am writing a cross, मतलब कौन सी कंपनी नहीं चलती है बच्चों, सब्सिडियरी कंपनी। ओके ना, अगर तुमको याद आ रहा है अच्छी बात है, नहीं याद आ रहा है या फिर तुमको ये कंसेप्ट ही नहीं पता था, then it is a problem. Problem मतलब then we need to work on this, otherwise you are understanding कि these were the things maybe I missed in the previous exam. समझा? Associate company can not be a subsidiary company, और सब्सिडरी कंपनी बच्चों can not be an associate company, they are mutually exclusive. दोनों कभी साथ हो ही नहीं सकते। एक तो एसोसिएट है या फिर सब्सिडरी है या फिर एसोसिएट से भी कम है, एसोसिएट से कम कुछ नहीं होता है। अरे हाँ या ना, कुछ समझा कि नहीं समझा? अगर ए बी में बच्चों 10% होल्ड कर दे तो कोई संबंध नहीं है लॉ के हिसाब से, नॉर्मल है, ऐसा कुछ खास बात नहीं है। इनफैक्ट बच्चों A is a minority share holder in B, समझा कि नहीं? A is holding in B by the way, ठीक है। ऑल ऑफ यू ओके क्लियर? बीस टक्का बच्चों हुआ तो 20% टेल मी क्या हो जाता? Can we say associate? Yes, B is associate of B. अरे हाँ, ऑलराइट, ओके एवरीबॉडी। तो मैं फिलहाल ये एग्जांपल को इधर रखता हूँ, चलेगा? ध्यान देना, बी को अपन यहाँ पर डाल देते हैं और ये एरो को जरा अच्छा बना लेते हैं। चलो, A holds in B 20, B is बच्चों associate of A. Clear clear? ध्यान देना।
A holds in B 50%, 50। तो बताओ बच्चों, बी इज एसोसिएट और सब्सिडरी, फटाफट बताओ। ऑल ऑफ यू आंसर अभय, निधि, फटाफट बताओ। A holds in B, Akshata, Sakshi, A holds in B 50%, B is associate और सब्सिडरी, फटाफट बताओ बच्चों, कमान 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 बच्चों, यहाँ पे भी तुम्हारी एसोसिएट ही है वो, ओके ठीक है। A holds in B 50.1%। अब बताओ, अब बच्चों अब सब्सिडरी हुई वो, तुम ये लिखना तो लिख सकते हो, वरना what I do after the end of the batch तुम्हारे ऊपर है, मतलब I don't want to waste more than again 2 hours on law, तुम्हारी इच्छा, you can write with me, but I will not be stopping for you to write. अगर कुछ भी रह जाता है you can write that, leave some space and write that after the batch. After the batch I will share that on the Google Drive और तुमको मैं लिंक दे दूंगा, ठीक है, ठीक है, ओके। 100% में बच्चों usually we call it as W O S. What is बच्चों डब्ल्यू ओ एस? होली ओन्ड, ये तुम्हारा बी कंपनी था। हम्म। डब्ल्यू एस इज व्हाट बच्चों, बोलो फटाफट, होली ओन्ड सब्सिडरी। समझा कि नहीं समझा? अरे बोलो हाँ, ठीक है, होली ओन्ड सब्सिडरी, ठीक है एवरीबॉडी। सी यहाँ में बेसिक बेसिक चीज है, और लॉ में क्या बच्चों तुम डायरेक्ट क्वेश्चन हमेशा नहीं आते ना, आधे क्वेश्चन डायरेक्ट, आधे question case study, and that is all interpretation. Interpretation के लिए तुमको फैक्ट्स तो पहली बात बेस इज व्हाट, तुम्हारे लॉ का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। इंटरप्रिटेशन बच्चों दूर में आता है, काफी दूर है, आगे की बात है वो, पहले अपना बेस क्लियर करना पड़ेगा, समझा? क्लियर क्लियर? तो 20% के नीचे कुछ नहीं होता, बीबी बच्चों एसोसिएट बन जाती है, सो 20% पे बीस एसोसिएट बन जाती है। So basically what I will make this diagram, या फिर ये जो मैं लिख रहा हूँ, वोटिंग राइट्स तुम्हारे कितना 20%, अरे हाँ करेक्ट ना, बट मैक्सिमम 50%। ये लॉ में नहीं दिया है, बट लॉ में नहीं दिया है, बट लॉ में कैसे देकर रखा है कि which is not a subsidiary company, है ना। और सब्सिडरी बच्चों कंपनी बनने के लिए you should hold more than 50%, exactly, at least 50 में और मोर देन 50 में फर्क है, हाँ या ना? एटलीस्ट 50 मतलब इतना, मोर देन 50 मतलब मोर देन 50, 50 नहीं चलता उधर, हाँ, हाँ या ना? इसलिए I hope you got, I hope you understood the difference between 50 and 50.1। Clear clear all of you? अब सर प्रैक्टिकल ऐसा होता है क्या, वो सब होता है क्या, वो सब चीजें रेगुलर बैच के टाइम पास के लिए, बराबर है ना, तब अच्छा लगता है सब कुछ, ठीक है। एग्जाम क्लियर करने के लिए बच्चों ये जरूरी है। आगे बढ़े, चलो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस बोलो, एक तुम्हारा क्या होता है वोटिंग राइट्स, समझा, दूसरा होता है कंट्रोल ऑन अफेयर्स।
चेक करो वर्डिंग्स में तुम्हारे, तुम्हारे स्टडी, स्टडी मटेरियल में भी रहेगा ये। Okay, okay, controls on the affairs मतलब क्या, पॉलिसी डिसीजंस के ऊपर। ओके, चेक करो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तुम्हारे सब्सिडरी एसोसिएट कंपनी के डेफिनेशन में क्या क्या आना चाहिए, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, समझा यहाँ पे, दिस इज इंपॉर्टेंट। दूसरा, which is not a subsidiary, तो सब्सिडरी और एसोसिएट बच्चों एक साथ नहीं हो सकते, इतने बात तो क्लियर समझो, ठीक है। आगे बढ़ो मैं, includes a JV, so JV बच्चों by default again is a considered as a associate company. आगे जाऊं मैं, now how and when बच्चों एसोसिएट कंपनी तुम्हारा रहेगा वो कब माना जाएगा, मतलब सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस कब रहेगा, एटलीस्ट 20% 20% of total voting power. Okay, यहाँ पे चेक करो कंट्रोल, या फिर कैन यू सी दिस और यहाँ पे इंपॉर्टेंट है ये और, और of business decisions under an agreement, समझा एवरीबॉडी। तो अगर ए कंपनी, ध्यान देना, I give you another example, okay, control on affairs मतलब दैट इज बिजनेस डिसीजन, यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, दैट इज बिजनेस डिसीजंस, ठीक है। So let me give you one more example बच्चों, ध्यान देना, तुमने होल्डिंग सब्सिडरी का भी एग्जांपल किया रहेगा, ये यही बेसिक चीज हमको क्लियर करना है, ठीक है, ध्यान दो। A holds in B 0% voting rights, समझा एवरीबॉडी, 0% वोटिंग राइट्स, मैं जानबूझ के वहां पे लिख रहा हूं, but under an agreement between A and B, B ने ओके, ए और बी के बीच में जो अग्रीमेंट है कि A can control business decisions of B, समझा कि नहीं समझा? तो बच्चों बी एसोसिएट बनेगी कि नहीं बनेगी? बी बच्चों एसोसिएट बनेगी, समझा? So again there can be a tricky question asked over here कि अगर वोटिंग राइट्स नहीं है तो भी कंपनी एसोसिएट बन सकती है क्या? हाँ, बच्चे बस एक ही, बच्चे लोग एक ही दिमाग में रखते हैं 20% से लेके 50% तक, विदाउट वोटिंग राइट्स भी बच्चों कंपनी एसोसिएट बन सकती है, without voting rights also. Clear all of you? आगे बढ़ू मैं? यस क्लियर, बोलो फटाफट। अरे हाँ ओके, ठीक है ना Sakshi, Akshata, that was your first point. First तुम्हारे concept example about associate company, clear? आगे जाऊं मैं? चलो, बीओडी कुछ काम का नहीं है, बॉडी कॉर्पोरेट भी ठीक है, बुक्स एंड पेपर्स भी ठीक है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स भी ठीक है, कुछ खास नहीं है। बुक्स ऑफ अकाउंट्स तुम्हारे कब काम में आएंगे? जब हम सेक्शन मतलब चैप्टर नंबर 9 जब करेंगे, सेक्शन 128 बुक्स ऑफ अकाउंट्स तुम्हारा, ठीक है, maintenance of books of account, तब कुछ रहेगा तो हम लोग कर लेंगे, तो कुछ बड़ी बात नहीं है। चार्ज का जब चैप्टर करेंगे तब चार्ज करेंगे, कंट्रोल ऑल्सो, हाँ डिपॉजिट इज ऑल्सो ओके। वैसे तुम्हारे चैप्टर का ही नाम है, डिबेंचर्स भी तुम्हारे चैप्टर का ही नाम है ना, share capital debentures, deposits, depository अभी कुछ करके कुछ फायदा नहीं है। देन वी कम टू बच्चों FS, financial statement. Okay everybody ready? FS के बच्चों कितने कितने हिस्से बच्चों एफएस के बताओ फटाफट, कितने हिस्से हैं तुम्हारे बच्चों एफएस के? ऑलवेज।
एफएस में कितने आते हैं? पांच। एफएस में कितने आते हैं बच्चों? पांच चीजें आती है। Balance sheet, P&L, income expenditure, cash flow, your changes in equity if any, and lastly explanatory notes. Yes, चलिए यार, एफएस में कितने हुए हिस्से हुए? ध्यान रखना कितने? पांच। बैलेंस शीट, पीएनएल, ये तो तुमको बेसिक भी पता है। पीएनएल के साथ इनकम एक्सपेंडिचर अगर नॉट फॉर प्रॉफिट है तो करेक्ट क्लियर। Then cash flow तुम लोग ऑलरेडी कर चुके हो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड उसका, I hope so. Changes in equity compare to last year, अगर तुम्हारी कैपिटल में कुछ भी चेंज होता है तो, ओके, प्रमोटर होल्डिंग में कुछ चेंज होता, होता है तो, and lastly notes, notes to accounts, that is explanatory notes. समझा कि नहीं? ये तुम्हारे पांच हिस्से हुए। क्लियर? अच्छा, व्हाट इज सो स्पेशल बच्चों about cash flow statement? All of you, ये इंपॉर्टेंट है। What is so special about cash flow statement? फटाफट बताओ, कुछ याद आ रहा है कि नहीं याद आ रहा है? कैश फ्लो स्टेटमेंट्स कुछ कंपनीज के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता है। कैश फ्लो स्टेटमेंट बच्चों कुछ कंपनीज के लिए कंपलसरी नहीं है, है ना, कंपलसरी नहीं है। कौन से कौन से? ऑल ऑफ यू चेक करो, यहाँ पे हमको दिया, याद है ना सबको, याद आ रहा है कि नहीं? ध्यान दो। OPC, one person company, small company, dormant company, business ही नहीं कर रहे वो लोग। स्टार्टअप कौन सा वाला? Private company, startup company is private only, okay. मतलब इट इज स्टार्टअप, मतलब क्या? It is recognised as startup, okay. Need not include CFS, okay, in their financial statements. Clear, clear all of you? कौन कौन? OPC, small, dormant, startup. Clear, clear all of you? तुम्हारा निधि कंपनी भी आता है, बट ठीक है, अभी सिलेबस उसके प्रोविजन में ये तो हमको चार देकर रखे। Clear, clear? OPC, small, dormant, startup. Clear, clear? Four types of companies need not prepare CFS, compulsory नहीं है, एग्जेम्पशन है, प्रोवाइडेड। आगे देखो लॉ में बच्चों यही बात है, कितना डिटेल में पढ़ना पड़ता है। Only if such private companies have not committed any fault under section 92 और 137। 92 क्या है, किसी को याद भी है? बोलो बच्चों, एनीबॉडी? अमन, अभय, अभय है क्या? अभय आया है? बोलो बच्चों, हाँ बोलो। व्हाट इज 92 बच्चों? Annual return, very good, annual return, है ना। तो ऐसे प्राइवेट कंपनी, अभी इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है ना, तो तुमको जानबूझ के दिया बच्चों, स्मॉल कंपनी है, इन्होंने कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाने की जरूरत है क्या? तुम्हें बोलोगे ना, है ना, है कि नहीं बच्चों? पर उन्होंने दिया कि नहीं नहीं नहीं, उन्हें एनुअल रिटर्न नहीं भरा है, उन्होंने एनुअल रिटर्न नहीं भरा है। यस चलिए ऑल ऑफ यू।
Are you getting my point और नो? तो ओनली बच्चों they have complied with section 92 as well as 137। तो ध्यान देना कब तुमको एग्जेम्पशन मिलेगा। तो ये तुम ये कैटेगरी के कंपनीज तो हो, है ना, ये कैटेगरी की कंपनीज तो तुम हो ही हो। That is point number 1। दूसरा, you have complied with 92 as well as 137, then you get the exemption. Okay, 92 तुम्हारा एनुअल रिटर्न, 137, हाँ Sakshi was saying something, filing of FS with ROC. हाँ या ना बच्चों, करेक्ट एवरीबॉडी? अरे बोलो हाँ, समझ रहे हैं ना ऑल ऑफ यू, बोलो बच्चों, आगे बढ़े क्या? तो एफएस के कितने तुम्हारे हिस्से होते हैं? 5। Okay, what is so special about it? Cash flow statement. Cash flow statement तुम्हारे कुछ कुछ कंपनीज के लिए एप्लीकेबल नहीं होता है, that is not compulsory. OPC, small, your dormant and startup, only if उन्होंने 92 एज वेल एज 137 को कंप्लाई किया है तो। अंडरस्टूड? क्लियर? आगे बढ़े। निधि, ओ निधि, समझ रहे हैं क्या? ये ज्यादा हो गया आज के लिए। हम्म, चलो फाइनेंशियल ईयर, अब ध्यान देना। तुमको अगर मैं बताऊं फाइनेंशियल ईयर के बारे में, अगर तुम्हें ध्यान दिया रहेगा तो ऑब्वियसली इनकम टैक्स के लिए फाइनेंशियल ईयर कुछ और ही होता है, PY and all of that, उसका क-, अ, क्या बोलते हैं उसका टर्मिनोलॉजी। फाइनेंशियल ईयर बच्चों कंपनीज एक्ट के लिए भी अलग है थोड़ा सा। ओके, आई डोंट नो तुमने नोटिस किया कि नहीं कभी, you will notice that after the end of the batch hopefully. Okay, and financial year अलग है, मीनिंग सेम आता है बट टर्मिनोलॉजी बच्चों अलग है जनरल क्लॉजेस एक्ट में। 1897 है ना वो, ओके, जनरल क्लॉजेस एक्ट में दोनों के वर्डिंग्स अलग अलग है। ओके, आई टेल यू, अगर तुमको थोड़ा जानना है तो, तो you can check that in your volume 2 ICA study material का भी आल्सो। इसमें बच्चे लोग देते हैं, मतलब ये तुम्हारे अंडरस्टैंडिंग के लिए, it is not something to be written right now. Financial जो कंपनी एक्ट में देके रखा है उसका डेफिनेशन जो है वो एंड ऑफ फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से देके रखा है, मतलब ऑब्वियसली 31 मार्च। और जनरल क्लॉजेस एक्ट का जो, जो, जो फाइनेंशियल ईयर डिफाइन किया गया है, it is given as beginning of financial year. It start बच्चों ऑब्वियसली ऑन 1 अप्रैल। ये तुमको छोटे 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 बारी बारी चीजें ध्यान देनी चाहिए, समझा everybody? We can notice that also. चलो ठीक है, अब कंपनी एक्ट की बच्चों बारे, बारे में बात करते हैं। तो उसने बोला एंड, वो तो चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। कब बच्चों एंड होगा तुम्हारा फाइनेंशियल ईयर? 31 मार्च को ही होगा, हाँ या ना? 31 मार्च। चलो ठीक है, ये भी कोई दिक्कत नहीं। इसमें दो प्रोविजो है या फिर दो इंपॉर्टेंट चीज है। पहला वाला, okay, for a new company, yes year, for a new company उसका फाइनेंशियल ईयर बच्चों कब खत्म होता है?
Next calendar year 31 March. क्या बोला मैंने बच्चों? नेक्स्ट कैलेंडर ईयर का 31 मार्च। अब कैलेंडर ईयर समझते हैं ना, जनवरी टू दिसंबर, बोले बोलो हाँ, ठीक है ना, अरे हाँ या ना, कैलेंडर ईयर तो तुम्हारा बच्चों हो गया जनवरी टू दिसंबर। तो मैंने बोला अगले कैलेंडर ईयर का थर्टी फर्स्ट दिसंबर, थर्टी फर्स्ट मार्च। अब ध्यान देना, कोई नई नई कंपनी बच्चों इनकॉर्पोरेट हुई है, so I am writing D O I, date of incorporation. Okay, example के लिए बच्चों ध्यान देना, अगर date of incorporation is first August 2022, तो उसका बच्चों give me the date of start to end date of financial year. इसका बच्चों फर्स्ट फाइनेंशियल ईयर कब से होगा? 1/8/22 से लेके टू 31 मार्च बोलो बच्चों 23 तक, हाँ या ना? और उसी का बच्चों सेकंड फाइनेंशियल ईयर कब होगा? अब ये रेगुलराइज नॉर्मलाइज हुआ कि नहीं बच्चों? फर्स्ट अप्रैल 23 से लेके टू 31 मार्च 24, इज इट ओके? चलो और तुमको एग्जांपल लेता हूँ, डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन कोई दूसरी कंपनी है, ध्यान देना एवरीबॉडी, 31 दिसंबर 22, इसका पहला फाइनेंशियल ईयर बच्चों कब से होगा, कब से लेके कब तक, फटाफट बताओ। अक्षता, निधि, अभय बोलो, ऑल ऑफ यू। इसका पहले, इसका पहला फाइनेंशियल कब से होगा? 31 दिसंबर से ही होगा, अगले दिन से होगा? नहीं आता, नहीं पता तो बोलो नहीं पता, कोई दिक्कत नहीं, बट बोलो। फाइनेंशियल ईयर तो ईयर तो उसी दिन से चालू होगा, खत्म कब होगा? चलो बताओ बच्चों, खत्म कब होगा फाइनेंशियल ईयर पहला वाला? एवरीबॉडी, साक्षी, अक्षता बोलो फटाफट। दिख रहा है, दिख रहा है अमन, दिख रहा है, बस एंड का नहीं दिख रहा मुझको। Yes Sakshi correct, okay okay. 31 March 23 तक। सेकेंड तो कोई सेकेंड ईयर तो प्रॉब्लम नहीं है तुम्हारा। So let me give you बच्चों last example, let me not, चलो देखते हैं यहाँ पे डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन तुमको मैंने दिया, उसका अगला दिन मतलब फर्स्ट जनवरी 23 को, दिस इज अनदर एग्जांपल। तो उसका बच्चों फर्स्ट फाइनेंशियल ईयर कब से लेके कब तक? फर्स्ट जैन 23 टू, टेल मी बच्चों ऑल ऑफ यू। हम्म, आगे क्या अमन, आगे क्या, विच ईयर?
हम्म, ओके साक्षी, अक्षता, अभय, निधि, मैसेज करो मुझको, उनको बोल दो मैसेज करो जहाँ पे मेरा ऑडियो वीडियो ऑन है। Don't message on the host, मुझको बाकी के लोगों को किसी के मैसेज दिख नहीं रहा है। ओके, अगर डीएम करना है जहाँ पे, हाँ निधि दिखा अभी, यस निधि करेक्ट। हाँ क्या नाम है इसका, अमन, अभय बेटा, जहाँ पे ऑडियो वीडियो ऑन है वहीं पे करना। हाँ तुम लोग तब तक वहां पे मैसेज कर रहे थे, मुझको अभी दिख रहा है। ओके ओके, अब दिखे तुम्हारे मैसेजेस अभय, ठीक है। हम्म, थर्टी फर्स्ट मार्च, सुनो मेरी बात प्लीज। ट्वेंटी फोर, कभी भी तुम्हारा फाइनेंशियल ईयर एक ही कैलेंडर के अंदर हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। कभी भी कोई भी फाइनेंशियल तुम्हारा एक ही कैलेंडर ईयर के अंदर हो ही नहीं सकता। It always jumps from one calendar year to next calendar year. बात क्लियर है? अरे हाँ, okay Akshata, Sakshi, okay. It will always jump to the next calendar year. तो can you give me यहां पे in this analysis, let us say minimum period of a financial year, ऐसे कैसे? ओके अमन, ठीक है, नो प्रॉब्लम, सीखो, मैं वही बोल रहा हूं, सीखो, कोई दिक्कत नहीं। वेरी गुड निधि। मिनिमम बच्चों लेट मी से, अब यही वाला एग्जांपल तुम्हारा आ गया, three months as such and one day मान लो, वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को भी अपन ने पकड़ लिया तो वो तो पकड़ेंगे ऑब्वियसली उसको, बट या एंड मैक्सिमम बच्चों can you give me in this example now? Again ideally speaking यहाँ पे as per this law, yes fifteen months. Correct clear everybody? Good. यहाँ तक ऑल ऑफ यू ओके? बोलो फटाफट। Okay, that was your first provision. बाद में तुम लोग इसको लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। आगे जाता हूं मैं, ठीक है, ध्यान देना अभी। Now can we change the financial year? Answer is yes, change of financial year is allowed. मतलब क्या, मुझको अप्रैल टू मार्च नहीं फॉलो करना है, मुझको जैन टू दिसंबर करना है, जुलाई टू जून करना है, मई टू अप्रैल करना है, पॉसिबल, अलाउड। उसके लिए क्या कंडीशन है, कौन से कौन से सिचुएशन है, ध्यान देना। ये मेरा इंडिया और ये फॉरेन है ना बच्चों, ठीक है। इधर भी एक कंपनी, ये कंपनी, इधर जेड आई एन सी कुछ लिखना लिखो, इनकॉर्पोरेटेड। यस चलिए एवरीबॉडी। Now Indian company is either holding या फिर सब्सिडियरी है ना, या फिर एसोसिएट ऑफ दिस बच्चों फॉरेन कंपनी। समझा कि नहीं समझा? कुछ भी हो सकता है, मतलब ए होल्डिंग है जेड की, दैट, या फिर जेड इज बच्चों सब होल्डिंग ऑफ ए, या फिर ए इज बच्चों एसोसिएट ऑफ जेड और वाइस वर्सा, कुछ भी रहेगा। But for the purpose of consolidation बच्चों, कि हम लोग इंडिया में अप्रैल टू मार्च फॉलो कर रहे हैं, यूएसए वाले जनवरी टू दिसंबर फॉलो कर रहे हैं, तो हम बच्चों इसको कैसे एक साथ लाए ना फिर कंसोलिडेशन के लिए। So for the purpose of consolidation, तो पहली चीज तुम्हारी इंडियन कंपनी और फॉरेन कंपनी में संबंध है, that is point number one. Second, purpose of consolidation, समझा कि नहीं? एंड देन थर्ड बच्चों, this Indian company will have to apply to CG, मतलब गवर्नमेंट आरडी, आरडी तुम्हारा regional director and all of that, है ना। Okay everybody, apply to RD कह दो। ओके एवरीबॉडी, कि हमको दूसरा, हमको दूसरा फाइनेंशियल ईयर फॉलो करना है। Clear everybody? In that case government ने अप्रूव किया, then you can follow a different financial year, and that different financial year बच्चों can be more than और less than 12 months also. Okay, क्योंकि जब हम लॉ की बात करते हैं, लॉ में बच्चों the word is used is year. Okay, so now look, look again at your text book और whatever you have in with you, तो ध्यान देना। तो फाइनेंशियल ईयर बच्चों मैंने तुमको बता दिया कब खत्म होगा बच्चों, थर्टी फर्स्ट मार्च, है ना। और अगर कोई भी कंपनी फर्स्ट जनवरी की, मतलब कोई भी कंपनी कभी भी इनकॉर्पोरेट होगी फर्स्ट जनवरी के आगे, तो तुम्हारा पहला फाइनेंशियल ईयर कब खत्म होगा? Thirty first March of the following year. When they are writing this following year मतलब अगला कैलेंडर ईयर। आगे बढ़ू मैं, प्रोविजो क्या था बच्चों? वेयर ए कंपनी, ओके, तुम्हारी इंडियन कंपनी, वो होल्डिंग है, सब्सिडरी है, एसोसिएट है ऑफ अ फॉरेन कंपनी, ठीक है, यहाँ तक दिख रहा थोड़ा सा, and is required to follow different financial year for the purpose of consolidation. Okay, तो सीजी में तुम्हारा गवर्नमेंट बच्चों अलाउ कर सकता है, ओके, कि हम कोई भी पीरियड को अलाउ करें as a financial year, whether और not that period is a year. Year मतलब बारह महीने, तो भले बारह महीने के ऊपर या कम का तुम बच्चों ईयर ले रहे हो तो भी चल सकता है, गवर्नमेंट ने अलाउ किया तो। ऑल ऑफ यू ओके और नो? समझा कि नहीं? अरे बोलो हाँ, ठीक है, आगे बढ़े। हम्म, चलो गवर्नमेंट कंपनी बच्चों, गवर्नमेंट, मुझे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट लगा मैं लिखते रहूंगा, तुम बस ध्यान देते रहना। चलो बच्चों, गवर्नमेंट कंपनी कब बनती है? Let us I am writing some name यहाँ पे, a company, who controls in a company बच्चों, लेट अस ए कंपनी, ठीक है, सीजी या फिर SG, SG and SGs, central government एक ही है, स्टेट गवर्नमेंट बहुत सारे हैं, एज वेल बच्चों सीजी एंड एसजी या फिर एसजीज, करेक्ट लिया? ये तुमको तीनों को आता है, है ना, मतलब ये तीनों को अपना अपना बना सकते हैं वो, ठीक है एवरीबॉडी।
Hmm, now I come to the important part. क्या बच्चों ने होल्ड करना चाहिए एंड कितना? Give me a number first, give me number first that they should hold so and so minimum इतना। How much should they hold to become a government company? Okay, Nidhi, correct? Yeah, all of you answer. Okay, मैं अमन, अक्षता, साक्षी, अभय, करेक्ट साक्षी। ओके, सो बच्चों उन्होंने होल्ड करना चाहिए to become a government company, it is not 50%। Okay बच्चों, अब वो मोर देन है या एटलीस्ट है, इसमें फर्क पड़ जाता है। देखो क्या बच्चों, एटलीस्ट है, 51 टच होना चाहिए, है ना। अभी तुम्हारा मैच नहीं है यहाँ पे कि 50.99 बिकम्स 51, नहीं, उसमें तुम्हारा गवर्नमेंट नहीं बनेगा, समझा एवरीबॉडी? ओके एवरीबॉडी, हम्म, आगे जाओ। मैं <coughs> बोल रहा हूं, मैं होता है ऐसा, बच्चे कर देते round off because they can not immediately shift between maths and law, या फिर इनकम टैक्स में राउंड ऑफ कर दिया पैसे का, तो इधर क्यों नहीं यार, भाई नहीं चलता यार वो, मतलब वो कुछ एक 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 शेयर से फर्क पड़ता है ऑब्वियसली बच्चों, है ना। जैसे 40.99 शेयर होल्ड कर थोड़ी बोलेगा होल्डिंग सब्सिडरी बन गया, एक शेयर की कीमत तुम क्या जानो, है ना। आगे बढ़े, हम्म, चलो आगे बढ़े बच्चों हम लोग, ये हो गया अपना। तो it is at least 51%। ये चीजें तुमको याद रखनी है, मैं इतने बार पढ़ा चुका हूं इसलिए मेरे को याद हो रही है ना, तुमको याद रखनी है। So revise, that is one thing. चलो ये बात तुम्हारी हो चुकी। दूसरा बताओ, 51% क्या होल्ड करे? हाँ निधि, गुड आंसर, बोलो फटाफट सब लोग। Okay Abhay, the answer is not voting rights, the answer is not voting rights. Voting rights आ सकता है, वो अलग बात है, बट पहला प्रायोरिटी क्या दिया बच्चों ने? पेड अप कैपिटल, है ना, पेड अप कैपिटल। हम्म, पर अगर तुम्हारे शेयर्स में, अगर शेयर्स में डीवीआर है, ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं हो रहा ना अब तक, जो भी शेयर्स इशू किए हैं अगर उसमें डीवीआर है, डीवीआर याद आ रहा है, differential voting rights, that time okay, in that case बच्चों पीयूसी को नहीं लेंगे हम लोग, हम लेंगे वोटिंग राइट्स। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली वो डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स का मतलब क्या हो गया, हर एक शेयर का बच्चों वैल्यू सेम नहीं, वोटिंग पावर सेम नहीं है। कुछ समझा कि नहीं? ओके, तो गवर्नमेंट के बच्चों कंपनी के डेफिनेशन में ये थोड़ा सा गड़बड़ गड़बड़ मतलब ये क्लैरिफिकेशन है कि फर्स्ट प्रायोरिटी बच्चों we give paid up capital. Okay everybody, तो ऐसा हो सकता है कभी बना नहीं क्वेश्चन, बनने को बन सकता है ना कि government is holding 52% paid up capital, but DVR के हिसाब से 50.5, is it a government company? Answer is no.
Do you want me to repeat? Paid up capital 52% hold किया है, पेड अप कैपिटल बच्चों 52% होल्ड किया है, पर डीवीआर के हिसाब से 50.5 नहीं बनती बच्चों फिर वो गवर्नमेंट, समझा? बिकॉज अगर डीवीआर इशू किया है तो हम बच्चों वोटिंग राइट्स देखते हैं फिर, and in any case 51% तो तुम्हारा क्रॉस होना चाहिए, एटलीस्ट 51%। Understood all of you? देख रहा है डेफिनेशन में कितना झोल है, तो पहले बेसिक्स अपन क्लियर करेंगे ना। हो गया, आगे बढ़े, स्टोरी यहाँ पे खत्म नहीं होती है। चलो, सब्सिडरी ऑफ गवर्नमेंट, हाँ गुड गुड गुड, बन, वही बोल रहा हूँ, बनने के लिए क्या क्या पॉसिबिलिटीज है, है ना। Subsidiary of government company is obviously बच्चों, I hope you know, is a government company, ठीक है। अच्छा, थोड़ा सा बेसिक सब्सिडरी बनने के लिए आई थिंक ऑलरेडी हम लोगों ने क्लियर किया है वो चीज, 50% से ज्यादा होना चाहिए, अग्रीड? ओके, आगे बढ़ते फिर। अब ध्यान देना, मजा आएगा क्वेश्चन में, बहुत मजा आएगा। ओके, ए कंपनी बी कंपनी, ठीक है, ऑल ऑफ यू ओके लिया, ऑलराइट। अब ध्यान देना बच्चों, ए कंपनी के अंदर central government holds 60%, okay, and others बाकी के फोकट के लोग 40%। अपने कुछ लेना देना नहीं, बाकी के लोगों के साथ कुछ लेना देना नहीं है। Yes clear all of you? अब ये बी कंपनी का जो आर ओ एम है, R O M register of members, ठीक है एवरीबॉडी, आगे बढ़ो मैं। उसमें ए कंपनी होल्ड्स, ध्यान देना बच्चों, 50.5%, ठीक है, ऑल ऑफ यू ओके क्लियर। दूसरा सीजी होल्ड्स 9.5%, सीजी को छोड़ो मारो को, तुम लोग फिर से कंफ्यूज हो जाओगे। Okay, Z company holds 9.5% and तीसरा अदर्स 40%, ठीक है बच्चों, all of you okay. Z company कौन पता नहीं, बाकी प्राइवेट कंपनी रहेगी, कुछ भी रहेगी, नॉर्मल कंपनी हो, कुछ कुछ नथिंग स्पेशल, ओके। अब बताओ, are you getting my example? A company है, इज ए कंपनी बच्चों तुम्हारा government company? What about B company, government है या नहीं है?
ए कंपनी 50.5 लिए तो भी पक्का, ए कंपनी ने बच्चों बी के अंदर 50.5 ही है तो भी गवर्नमेंट कंपनी है वो। Answer is yes, it is a government company. Why? Because for that reason बच्चों you have to check A company और बी का संबंध क्या है, वेदर बच्चों A holds in B more than 50%. Nidhi good point, correct. A बच्चों holds in B more than 50% या नहीं, सिंपल ना। तो ए बच्चों होल्डिंग बनी ना, एंड बी बच्चों is your subsidiary. Correct clear all of you, समझा? तो ए में बच्चों एटलीस्ट 51% है, पर ए का बी के अंदर 51% नहीं है, बट 50 से तो ज्यादा है ना, करेक्ट। तो तुम्हारा this is also now a government, this is deemed बोलते हैं ना, डीम्ड गवर्नमेंट कंपनी। मतलब कैन यू चेक यहाँ पे बस एग्जांपल के लिए कि बी कंपनी में गवर्नमेंट डायरेक्ट कुछ कंट्रोल नहीं कर रही है, है ना, बट सब्सिडरी गवर्नमेंट कंपनी से गवर्नमेंट कंपनी बच्चों, और सब्सिडरी बनने के लिए क्या मोर देन 50% ही चाहिए ना। अभी जस्ट थोड़ी देर पहले अपन ने देखा था when we did associate. Clear है ना ऑल ऑफ यू? आगे बढ़े, यस, गुड गुड बच्चों, वेरी गुड। तो तुम्हारे पास उतना ही पॉइंट था गवर्नमेंट कंपनी में, ठीक है, नॉट लेस देन मतलब एटलीस्ट कम से कम 51% of the paid up share capital, है ना, पीयूसी by CG, SG और एनी कॉम्बिनेशन देयरऑफ, है ना, and includes the company that is a subsidiary of a government company. तो subsidiary of government company is also government company, है ना। इसमें बस तुमको मैंने क्या बताया, अगर डीवीआर दिया है तो पेड अप की जगह बच्चों हम लोग रिप्लेस करेंगे total voting power. Yes everybody, आगे बढ़े, चलो। केएमपी यस इंपॉर्टेंट हो जाता है थोड़ा थोड़ा सा, बहुत ज्यादा नहीं। ओके, केएमपी में तुम्हारे कौन कौन आते हैं बच्चों, चेक करना। सीईओ, एमडी, मैनेजर। एमडी सबसे इंपॉर्टेंट है ना, no doubt about it. CEO, MD और manager, CS, WTD whole time director, CFO. अगर तुम थोड़ा सा एनालाइज करोगे, मैं यहाँ पे लिख देता हूं, रेफर सेक्शन 128। 128 is a books of accounts. Books of accounts के ऊपर क्वेश्चन आता है, who all are responsible to maintain books of accounts in the company. तुमको दिखेगा मोस्ट ऑफ देम तुम्हारा बच्चों केएमपी का ही नाम आता है, समझा? सीएस नहीं आएगा, बट सीएफओ, तुम्हारा सीएफओ, W T D and CEO, MD, ये सब तुम्हारे इंपॉर्टेंट है even for maintenance of books of accounts. Clear all of you? Yes. And उसमें और एक पॉइंट है तुम्हारा। अब देखो लॉ में क्या बोला है, हम कितने कितने डेजिग्नेशन बना के देंगे ना, सीएफओ लिख दिया, सीईओ लिख दिया, एमडी लिख दिया, ये सब। तुमने कोई नया डेजिग्नेशन लाया तो हम लोग क्या करेंगे? ओके, बट उसको हम भी हम केएमपी मानेंगे। पॉइंट नंबर फाइव के हिसाब से चेक करो, एनी सच अदर ऑफिसर, तो बाय व्हाट एवर नेम कॉल, तुम नाम तो कभी भी कुछ भी किसी का भी बदल सकते हो एज ए डेजिग्नेशन का, but not more than one level below, और basically just only one level below the WTD, whole time director, okay, and also designated as KMP by the board. मतलब क्या, just for the sake of example, WTD कोई ना कोई है, ओके, उसके अंडर बच्चों ए है, ए के अंडर बी है। अब मैं कंपनी के अंदर की हायरार्की की बात कर रहा हूँ, okay, these are not companies, these are people, correct. तो होल टाइम डायरेक्टर ऊपर बैठा बोर्ड में, उसके अंदर A is reporting to whole time director, B is reporting to A, B के अंदर सौ लोगों की टीम है, समझ रहे हैं ना, कंपनी के अंदर की बात कर रहा हूँ। तो बच्चों who can be the KMP? Is WTD already KMP और not? Tell me this. ये भाई साहब तो है ना already. What about A? Can A be the KMP? Yes, A can be KMP. अरे हाँ या ना, पॉसिबल, बोर्ड ने अप्रूव किया तो। कैन बच्चों बी बी द केएमपी? यहाँ पे बच्चों आंसर इज नो। समझा एवरीबॉडी? ओनली बच्चों one level below the whole time director. Understood? Clear clear? आगे बढ़े, ठीक है ना अमन? लिस्टेड, इधर तुम्हारा दिमाग खराब होने वाला, पहले पहले बता के रख रहा हूँ। यहाँ पे अमेंडमेंट आया था ना, क्योंकि तुम्हारा फाउंडेशन आई थिंक और इंटर के टाइम के बीच में। Okay, listed company means, okay, a company which has any of its securities listed on a on, on any recognized stock exchange, है ना। और बाद में बच्चों तुम्हारे नया तुम्हारा प्रोविजो आया था और बोला the following companies will not be considered as listed companies. उसका रीजन क्या था कि मेनली बच्चों वो लोग शेयर्स से डील नहीं कर रहे थे, shares and all, but compliances उनके ऊपर सब नहीं लगने चाहिए ऑफ लिस्टेड कंपनी की तरह, तो उनके कंप्लायंसेस छूटने के लिए। ओके, तो चेक करो पहले तुम्हारा क्या क्या है। फर्स्ट वन पब्लिक कंपनी, ठीक है एवरीबॉडी, जिसकी इक्विटी आर नॉट लिस्टेड, है ना, इक्विटी नॉट लिस्टेड, ठीक है, बट लिस्टेड क्या तुम्हारा एनसीडी, हाँ या ना?
See, tell me, understand, actual में, प्रैक्टिकल में, रियल में कुछ ना कुछ उनका लिस्टेड है, क्या है? रियल में कुछ ना कुछ ट्रेडिंग हो रहा है उनका स्टॉक मार्केट में, but may not be of shares. हम उसको एक्चुअल में कुछ ना कुछ डील हो रहा है उनकी सिक्योरिटीज के साथ, हाँ या ना? But we are not treating them as listed company for Companies Act के पर्पस में, डेफिनेशन के हिसाब से, है ना? तो क्या लिस्टेड नहीं है इनके? इक्विटी शेयर लिस्टेड नहीं, तो क्या लिस्टेड था? एनसीडी। एनसीडी समझ ना, नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स। और कैसे दिया था बच्चों? प्राइवेट प्लेसमेंट के थ्रू, पीपी, ओके। और non convertible redeemable preference shares again by private placement और बोथ, बोथ मतलब एनसीडी एज वेल एज तुम्हारा ये non convertible redeemable preference shares, समझा? अगर ये भी लिस्टेड है तो ओके, अंडरस्टूड क्लियर? तो क्या हम लोग मानेंगे उसको बच्चों लिस्टेड? नहीं मानेंगे। लिस्टेड कंपनी की डेफिनेशन उसको अपन ने निकाल दिया। ओके, क्लियर क्लियर? आगे बढ़े, आगे दूसरा वाला प्राइवेट कंपनीज। प्राइवेट कंपनीज वैसे इनका क्या बच्चों लिस्टेड है? प्राइवेट कंपनी के शेयर्स तो बच्चों होंगे ही नहीं ना। ओके, आई जस्ट रिपीट, ठीक है, यस अब ठीक है। तुम्हारा पहले कैटेगरी पब्लिक कंपनी, दूसरा प्राइवेट कंपनी। प्राइवेट कंपनी के shares are not freely, shares तो बच्चों आर नॉट फ्रीली ट्रेडेबल, तो, तो लिस्ट तो नहीं होंगे। तो उन्होंने लिस्ट क्या किया है इनके बच्चों? NCD. Can they give public offer? तो सवाल ही नहीं आता बच्चों। तो प्राइवेट कंपनी ने एनसीडी प्राइवेट प्लेसमेंट के थ्रू तो दिए है और बाद में दे आर गेटिंग ट्रेडेड, तो ट्रेडिंग हो रही है पर किसकी? एनसीडी की, करेक्ट? एक्चुअल में ट्रेडिंग हो रही है, that is what I am trying to tell you. Actual में ट्रेडिंग हो रही है बट वो लिस्टेड कंपनी के डेफिनेशन से निकाल देंगे। अब ये पहले वाले केस में क्या था? अब है public company. Normally speaking public company के शेयर्स आर फ्रीली ट्रांसफरेबल, है कि नहीं? तो हम उसको लिस्ट तो कर सकते हैं मान लो, ठीक है, but in this example which type of company talking about? क्योंकि इक्विटी शेयर्स लिस्टेड नहीं है तो क्या लिस्टेड है? एनसीडी या फिर non convertible redeemable preference shares are listed. तो अगर एक्चुअल में रियल लाइफ में तो लिस्टिंग है पर किसका? एनसीडी का है। शेयर्स का लिस्टिंग है क्या? नहीं। तो बच्चों इनको हम लोग रखेंगे या निकालेंगे? लिस्टेड कंपनी के डेफिनेशन से निकाल देंगे। We will not keep them under the definition of listed company. Understood? What about private company? Listing किसकी है? तो यहाँ पे लिख रहा हूँ बच्चों, दिस इज लिस्टेड, हाँ या ना? तो again they are removed from what? Definition of listed company. Clear clear? आगे बढ़े। एंड लास्टली फिर से तुम्हारा पब्लिक कंपनी, Okay, equity shares again not listed in India. List क्या नहीं है? इक्विटी इन इंडिया, पर बाहर है क्या? चेक करो, बट लिस्टेड आउटसाइड इंडिया, झकास। ओके, इक्विटी आउटसाइड इंडिया सही है, ठीक है। फिर भी ये तीनों बच्चे तुम्हारे एक्सेप्शन रहेंगे, they will not be treated as listed company. और अभी ओके लिया और बोलो फटाफट, ठीक है ना? समझे साक्षी, समझ रहे अक्षता? हम्म, ये थोड़ा याद रखना पड़ेगा, यहाँ जहां जहां याद रखना पड़ेगा तुमको बोल दूंगा मैं, है ना बच्चों? ऑलराइट, आगे बढ़े, चलो। मैनेजर एमडी रहा तो मैं इसको बाद में ले लूंगा, कभी इसका ऊपर क्वेश्चन तो आया नहीं है, मैनेजर एंड एमडी, ठीक है। Member, yes we should know, okay. तो बच्चों who is a member? Is member a share holder बच्चों? Always. Answer is not always true, okay. A member may not always be a shareholder और vice versa, okay. लिखने का बाद में लिख लो, ठीक है। अब I'll give you time, you leave that space and write after the class, कोई दिक्कत नहीं। A member बच्चों not may not always be a shareholder, ठीक है, may not always be, मतलब उल्टा, मतलब उल्टा कह रहा हूँ, मतलब क्या, वो शेयर होल्डर बन गया इसका मतलब ये नहीं कि वो मेंबर बन गया। तो मेंबर बनने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है बच्चों, उसका नाम कहाँ पे होना चाहिए? उसका नाम बच्चों आरओएम में होना चाहिए, रजिस्टर ऑफ मेंबर्स। उसके बाद from that moment only we recognise him as a member, समझा? वरना उसको कुछ भाव नहीं है, वो शेयर होल्डर हो सकता है बट मेंबर बनने के लिए उसका बच्चों नाम होना चाहिए आरओएम में। तो बच्चों मेंबर बनने के तीन तरीके, क्या बोला मैंने? मेंबर बनने के तीन तरीके, एक बिफोर इनकॉर्पोरेशन, एक तो ऑब्वियसली बाकी के जो दो है वो आफ्टर इनकॉर्पोरेशन ही है, ओके, पर ध्यान देना। फर्स्ट वन है बच्चों प्री इनकॉर्पोरेशन। किसका नाम बच्चों? Who will become a member deemed to be, okay, ध्यान देना, सब्सक्राइबर टू एमओए, हाँ या ना एवरीबॉडी, याद आ रहा है कुछ? सब्सक्राइबर टू एमओए, वो बच्चों बन जाता है मेंबर। द क्वेश्चन या फिर पॉइंट इज कब से वो डीम्ड हो गया, ठीक है, वो deemed to be a member from which effective date? बोलो निधि, ओके ठीक है, हाँ अदर्स नहीं आता तो बोल दो, नहीं आता कोई दिक्कत नहीं। वेरी गुड अभय, good good good. Deemed member on date of incorporation. जैसे तुम्हारी कंपनी बच्चों जिंदा हुई, ओके एवरीबॉडी, हाँ या ना, जैसे तुम्हारे बच्चों कंपनी जिंदा हुई उस दिन से बच्चे उसको हम लोग मेंबर मान लेंगे, बिकॉज कॉमन सेंस, कंपनी के लिए मेंबर होना जरूरी है कि नहीं? Don't use the term promoter, I hate the term promoter. Okay, वो बोलने के लिए अच्छा लगता है, लॉ में बच्चों हम लोग प्रमोटर होता ही है, बट प्रमोटर का डेफिनेशन चेक करो, अलग ही अजीब ही डेफिनेशन देख देखा रखा है, ठीक है। Practically it is a promoter, I know a person who starts the incorporation process, initiates and all of that, that is promoter तुम्हारे मेरे लिए समझने के लिए। प्रमोटर का डेफिनेशन कुछ गंदा सा देकर रखा है, ओके एनीवेज, हाँ तो कंपनी के लिए ओपीसी एक मेंबर, प्राइवेट दो मेंबर, पब्लिक सात मेंबर, और कोई टाइप का है तो है तुम्हारा, उधर मेंबर्स तो चाहिए ना, तो मेंबर कहाँ से आएगा? Can you have a company without member? No. तो बच्चों मेंबर उसी दिन आएगा, दैट एग्जैक्ट मोमेंट जहां पे कंपनी तुम्हारी पैदा हुई है। बट उसका अग्रीमेंट पहले से करके रखा है कि भाई जो जिस दिन कंपनी चालू होगी उस दिन तुम मेंबर माने जाओगे। किसको बोला ये? किसने बोला बच्चों ये? ये सब्सक्राइबर। अंडरस्टूड यार? सिंपल। ओके, ये तुम्हारा पहला तरीका मेंबर बनने का। दूसरा इस बच्चों पोस्ट इनकॉर्पोरेशन। ओके, ये एकदम सिंपल, ये कुछ खास नहीं है। There is agreement in writing, verbal agreement नहीं चलेगा, please understand. Agreement has to be in writing कि मैं शेयर होल्डर बनना चाहता हूं, या फिर मैं शेयर खरीदूंगा, मैं तुमसे एक शेयर लेता हूं, मैं तुमको पैसे दूंगा। एंड उसमें दूसरे कंडीशन इंपॉर्टेंट है। दूसरा बच्चों, the name is entered in ROM. बस अग्रीमेंट हुआ, शेयर्स ले लिए तुमने मान लो, पैसा भी दे दिया, पर तुम्हारा नाम बच्चों आरओएम में नहीं है, तुम शेयर होल्डर हो, मेंबर नहीं हो। इसलिए मैंने ऊपर लिखा ये, कुछ समझा कि नहीं अमन, अभय? You want me to repeat? सुनो मेरी बात। देयर इज एन अग्रीमेंट कि मैं शेयर लेता हूं तुमसे, मैं तुमको पैसे दूंगा, दे भी दिया, पैसे भी दे दिए, शेयर भी ले लिया, है कि नहीं? The agreement was in writing. पर जब तक नाम नहीं डाला बायर का इन आरओएम बच्चों, तब तक वो शेयर होल्डर ही रहेगा, क्योंकि उसके पास शेयर्स तो आ गए। जब तक नाम नहीं जाएगा आरओएम में तब तक not a member. Got it everybody? बोलो फटाफट। हाँ, ये बेसिक बेसिक चीज प्लीज अच्छे से ध्यान रखना। आगे जाऊं मैं बच्चों? गुड, आगे बढ़ते हैं। और तीसरा, Name is entered as beneficiary, हाँ या ना? किसके रिकॉर्ड्स में? इन रिकॉर्ड्स ऑफ डिपॉजिटरी, है ना बच्चों? आई होप ये भी क्लियर है तुमको। मतलब शेयर्स किसके नाम पे है फिलहाल? डिपॉजिटरी। पर डिपॉजिटरी बच्चों किसके लिए होल्ड किया है? दैट पर्सन इज बच्चों डीम्ड एज मेंबर। तुम जब शेयर्स खरीदो तो शेयर तुम्हारे पास आ रहे क्या नहीं? It is just an entry in your demat account, हाँ या ना? वो होल्ड कौन कर रहा है बच्चों? मान लो डिपॉजिटरी, एक डीमैट से निकाल एक दूसरे डीमैट में डाल दो, ये कौन कर रहा है बच्चों? डिपॉजिटरी। तो शेयर्स एज सच डिपॉजिटरी के पास है, तुम्हारे बिहाफ पे होल्ड किया ना, पर तो तुम्हारे बिहाफ पे तो who is the ultimate beneficiary? Dividend. Dividend बच्चों डिपॉजिटरी को मिल रहा है क्या? डिविडेंड तुम्हें मिल रहा है, है ना? Even if you have the control on the share, beneficial owner, समझा? तुम पैसे किसने लगाए थे? डिपॉजिटरी पैसे लगाए थे क्या? पैसे तुम्हारे है ना पैसे। यस एवरीबॉडी। सो अगेन बच्चों, you are the beneficial owner. Clear everybody? इसलिए काफी क्लियर कर लिखा है कि beneficiary in the records of the depository. Understood all of you? हाँ, DP is depository participant. DP participant मतलब उसका एजेंट हो गया वो, ब्रोकर टाइप्स। ओके, तुम्हारा डिपॉजिटरी दो ही है, सीडीएसएल एनएसडीएल, है ना? आगे जाओ मैं बच्चों। ओके ठीक है, ओके यार, कुछ खास कोई टेंशन? टकाटक। So member in relation to company, I hope ये तुम तुमको आई थिंक फाउंडेशन लॉ के हिसाब से क्लियर है। मींस मतलब क्या, इंक्लूड मतलब क्या। जैसे एजीएम में उसका प्रॉक्सी आता है, बट प्रॉक्सी को कुछ राइट नहीं मिलता यार। मतलब representative, I agree with your point, but proxy को क्या राइट्स मिलते हैं बेचारे को? कुछ भी तो नहीं। यहाँ पे बेनिफिशियरी को ऐसे सब राइट्स है, है ना? डिपॉजिटरी को तो कुछ राइट्स नहीं मिलते ना शेयर्स के लिए। इन अ वे यहाँ पे it is just a facility, है ना, कि तुमको शेयर डायरेक्टली तुम्हारे हमको कैसे दे, तो यहाँ पे सब शेयर्स डिपॉजिटर के पास ही रखे है। डिपॉजिटर के पास है तो माना जाएगा कि तुम्हारे पास है, ऐसा, ठीक है। सो बच्चों मेंबर मींस, मींस तो मतलब it is a very clear cut definition. Subscriber to MOA, ठीक है, हु अग्रीड, है ना, to become, shall be deemed to have been बच्चों agreed to become a member on the date of its registration, hmm. And shall be treated as member in its registered members, even if बच्चों पैसा नहीं आया तो भी, ठीक है, even if subscription money is pending. Can I ask you कितने दिन लग सकते हैं सब्सक्रिप्शन पैसा आने में? On a, on a higher side.
बहुत टेढ़ा सवाल है ना। अच्छा, कौन सा सेक्शन इंपैक्ट होता है अगर सब्सक्रिप्शन, अच्छा ऑप्शन, अगर सब्सक्रिप्शन पैसा नहीं मिला तो कौन सा सेक्शन एप्लीकेबल हो सकते हैं कि तुम बिजनेस ही नहीं कर सकते हो, तुम बिजनेस बंद कर, कर देना चाहिए। प्रमोटर्स का पैसा नहीं है बच्चों स्टार्टिंग का, ये सब पैसा नहीं आया प्रमोटर्स है ना, ठीक है, प्रमोटर्स। हाँ, three A number of members कम हो गए तो है वो, वो नहीं है। पैसे की बात करो, पैसा चाहिए हमको, तुमको प्रूव करना पड़ेगा। माय क्वेश्चन इज, तुमको प्रूव करना पड़ेगा कि प्रमोटर्स का पैसा आया है। If you, if you cannot prove कि प्रमोटर्स का पैसा आ गया है, then you have to close the business. You should close the business. Which section is this? कहाँ सुना था तुमने बच्चों पहले ये? अच्छा, सेक्शन नंबर बताओ तो बोल दोगे? Section number ten A, section number ten A क्या था बच्चों? Ten A, commencement of business. क्या बोला था उसमें? करेक्ट, उसमें बोला था बच्चों वन एटी डेज ना, सिक्स मंथ्स, वन एटी डेज के अंदर तुमको सर्टिफिकेट डालना पड़ेगा आरओसी के साथ, प्रूव करना पड़ेगा, मतलब you have to fill that form और बोलना पड़ेगा कि हमारा सब्सक्रिप्शन का पैसा आ चुका है। हाँ है ना बच्चों, याद आ रहा है कुछ है वैसा? ऑब्वियसली आगे जाके आएगा जब हम करेंगे उसको। ओके एवरीबॉडी, बट बस again I am telling you, but that day at least ये लोग तो मेंबर माने जाएँगे। ओके एवरीबॉडी, आगे जाओ मैं। एवरी अदर पर्सन, कोई भी who agrees in writing to become a member और उसका नाम बच्चों एंटर किया गया है and whose name is entered in ROM, ठीक है। एवरी पर्सन होल्डिंग शेयर्स जिसका as as a beneficial owner, as उसका नाम बच्चों रखा गया beneficial owner in the records of the depositor. तो डिपॉजिटर के रिकॉर्ड में, डिपॉजिटर के पास जो भी डेटा है उसके हिसाब से कौन शेयर किसके लिए उन्होंने शेयर होल्ड किया है, तो वो इंसान बच्चों मेंबर माना जाएगा, ना ही depository. Depository will not be the member. तुम्हारे बिहाफ पे अगर शेयर लिए गए हैं, you are holding the share in your demat, तो बच्चों you are the member. Clear? ये बात समझा ना? पॉइंट नंबर थ्री, अक्षता ओके, आगे बढ़े। चलो ऑफिसर ठीक है, include director manager KMP, officer in default बच्चों हर जगह पे तुम्हारा आएगा। ओके, ऑफिसर इन डिफॉल्ट तुम्हारा बच्चों हर जगह पे आएगा जहां पे कंपनी जिम्मेदार as well as OID. OID बोलूंगा मैं इसके आगे, ओआईडी मतलब ऑफिसर इन डिफॉल्ट, ठीक है एवरीबॉडी। कौन कौन तुम्हारा कभी इसके ऊपर क्वेश्चन आया नहीं है, but you should know in a way, ठीक है। डब्ल्यूडीडी, केएमपी, अगर केएमपी नहीं तो बोर्ड में से कोई जिम्मेदार है वो, अगर बोर्ड भी नहीं है तो देन ऑल डायरेक्टर्स, ये तुम्हारा आने वाला है, ठीक है।
OPC time pass, postal ballot time pass, वो हम लोग बाद में कर लेंगे प्रीवियस कंपनी लॉ। ये तुम्हारा सीए फाउंडेशन के लॉ में भी हो गया था, प्राइवेट कंपनी कर देते फिर भी आता कि नहीं आता ये, फटाफट कर दो इसको। First of all let me just highlight private company. तुम्हारे तीन पॉइंट्स, तुम्हारे तुम्हारे तीन पॉइंट बच्चे सेटिस्फाई होने चाहिए तो ही तुम लोग बनोगे प्राइवेट कंपनी, ठीक है एवरीबॉडी? हम्म, ध्यान देना, there are three points. पहला वाला what you should always know, highlight restriction, prohibition. Restriction मतलब allowed but with some conditions. Prohibition बच्चों there is no question of allowing, agreed और नो, यहाँ तक ठीक है? मतलब जो चीज बिल्कुल भी नहीं चलती that is prohibited, और जो चीज चल सकती है but with some condition that is restriction. Yes चलिए बच्चों, ओके, यहाँ तक समझा है ना? एंड सेकंड पॉइंट बच्चों is about number of members की मैक्सिमम कितने हो सकते हैं। I hope you knew that private company में बच्चों, प्राइवेट कंपनी के आर ओ एम में, आर ओ एम में मैंने बोला, आर ओ एम में 200 से ज्यादा लोग हैं, हो सकता है, इतना तो समझता है ना। प्राइवेट कंपनी के आर ओ एम में बच्चों 200 से ज्यादा मेंबर्स हो सकते हैं। The only difference is we don't count them at times for the upper limit of 200. Bouncer गया ये समझा? अक्षता नाइक का विचारा समझा ना बच्चों यहाँ तक? ठीक है, विल सी दैट. चलो आगे बढ़े। हम्म, चलो ध्यान देना, पहले प्रोहिबिशन कर लेते हैं, खत्म। Prohibits any invitation to the public, scope ही नहीं। To subscribe any security. Securities में तुम्हारा क्या क्या आ सकता है फटाफट बताओ। सिक्योरिटीज में बच्चों share is just one of the single part of securities, ठीक है। शेयर्स तो छोटा सा हिस्सा है, शेयर्स छोटा सा हिस्सा नहीं, शेयर्स है, shares, debentures, correct everybody, bonds, और again any of the types of contracts. Yes, जो भी, जो भी हम ट्रेड कर सकते हैं ऑन द मार्केट, बच्चों कॉल्ड एज सिक्योरिटी। समझ रहे हैं ना एवरीबॉडी? शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स इतना याद रखा तो भी चलेगा। Fine everybody. So prohibits any invitation to the public. तो बच्चों कोई भी चीज का पब्लिक ऑफर कर सकते हैं क्या? डिबेंचर्स का पब्लिक ऑफर कर सकते हैं? नहीं। बॉन्ड का? नहीं। कोई भी चीज का बच्चों पब्लिक ऑफर कर ही नहीं सकते। सो कंप्लीटली बैंड, ठीक है, completely banned. Then restricts the right of transfer its shares. तो बच्चों अगर तुमने फिर से यहाँ पे थोड़ा नोटिस किया, are they using the word यहाँ पे सिक्योरिटीज?
Are they बच्चों यूजिंग द वर्ड बच्चों securities? No. What did you understand मतलब इसमें से क्या समझा? पब्लिक ऑफर तो तुम कोई भी चीज का नहीं दे सकते हो, but freely transferable are not shares. Freely transferable are not shares. Freely transferable for a private company NCD हो सकता है क्या? एनसीडी समझा ना, non convertible debentures. Do you want me to repeat the question? Private company freely transfer करवा सकती है क्या NCD, non convertible debentures? Answer is yes. क्योंकि बच्चों पॉइंट नंबर वन में क्या दिया है? रेस्ट्रिक्शन किसके ऊपर है बेटा, बेटे? हाँ, restriction on transfer of its shares, ना कि securities. Securities is a big, shares is a subset of securities ना बच्चों, shares is a subset of securities. Restriction किसके ऊपर है? शेयर्स। तो बाकी के लोग घूम सकते हैं ना अपना अपना। अरे हाँ मेरे भाई, NCD is a security, agreed. But what is point number one, clause number one? Restriction the rights of transfer of it. वही तो मैं तुमको कह रहा हूं ना, शेयर्स लिखा है एंड मैंने यहाँ पे क्या लिखा है? Shares is not directly securities, shares पे रेस्ट्रिक्शन है। हाँ या ना? यहाँ मैंने सिक्योरिटीज नहीं लिखा है ना, बात समझी क्या? You can't give public offer of all the securities, ये पूरा तुम्हारा पॉइंट नंबर थ्री में था। You can't give public offer of securities, तो पब्लिक ऑफर तुम किसी का भी नहीं कर सकते हो। बट फ्रीली ट्रांसफरेबल बच्चों, फ्रीली ट्रांसफरेबल शेयर्स छोड़ के बाकी की चीजें फ्रीली ट्रांसफरेबल हो सकती है। इसलिए तो अपन ने देखा यहाँ पे क्या देखा, अगर तुमको थोड़ा सा रियलाइज हुआ सब कुछ तो ये चेक करो ना, प्राइवेट कंपनी के बच्चे एनसीडी लिस्ट हो सकते हैं, समझा कि नहीं? हो सकते हैं। ओके, हम्म, क्लियर है ये सब चीजें क्लियर हो रही है? इतना डिटेल में पढ़ोगे तो समझ रहे हैं। ओके, आगे बढ़े हम लोग, चलो। हम्म, तो restrict the rights of its transfer of its shares, ये भी हो गया। सेकंड, तुमको ये तो शायद होपफुली पता ही रहेगा तुम्हारा ये कौन सा वाला प्राइवेट कंपनी कि मिनिमम तुम्हारे मिनिमम छोड़ दो, मैं प्राइवेट कंपनी अब लिख रहा हूँ। प्राइवेट कंपनी बच्चों कितने हैं तुम्हारे share holders, sorry not share holders, members, members तुम्हारे मैक्सिमम दो सौ है ना बच्चों। अब तुम्हारे दो सौ में कौन काउंट नहीं होंगे? करेक्ट, हु आर बच्चों currently employee and also currently member, हाँ या ना? हम लोग, हम यहाँ पे लिख रहा हूँ नॉट काउंटेड, ठीक है, यस चलिए।
हाँ वो भी तुम्हारा आ जाएगा, ठीक है अमन, ठीक है। Then ex employ and member, वो एक्स एम्प्लॉय है फिलहाल, पर अभी फिलहाल अभी भी मेंबर है, हाँ या ना? करेक्ट ऑल ऑफ यू? इसको हम लोग काउंट नहीं करते। कुछ पता है कि नहीं पता है? All of you tell me. And yes, तुम्हारे जॉइंट ओनर को is considered as one member only. Okay everybody, समझा ना कि नहीं समझा? एग्जाम्पल दूं, ध्यान देना, ठीक है। 2022 में मिस्टर ए है बच्चों, 22 23 जो लिखना है लिखो। Okay, he got some shares of the company, तो वो एम्प्लॉय तो है कंपनी का, ओके, एंड मेंबर भी है, तो एक काउंट होगा क्या बच्चों in the upper limit of 200? Not counted, हाँ है ना, इन अपर लिमिट ऑफ 200, समझा यहाँ तक? ओके एवरीबॉडी, मुझको बताओ क्या वो मेंबर है या नहीं, मतलब उसके मेंबर्स के सब राइट्स मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? What do you think all of you? Yes, he will get बच्चों all the rights of as a member. हम उसको मेंबर नहीं है ऐसा नहीं कह रहे, वो मेंबर है, बट वो ये जो प्राइवेट कंपनी का जो डेफिनेशन है उसके अपर लिमिट ऑफ 200 में काउंट नहीं करेंगे, समझा? अब बच्चों फॉर एग्जांपल यही मिस्टर है, मैं अगले साल का एग्जांपल देता हूँ, दो हजार तेईस चौबीस में ही रिजाइंड, है ना, ही रिजाइन फ्रॉम जॉब, ठीक है, he resign from his job but retained shares, ठीक है एवरीबॉडी, रिटेन समझ रहे हैं ना, रखा। बताओ अब क्या होगा, काउंटेड और not counted in the upper limit of 200? बच्चों अगेन बच्चों विल नॉट बी काउंटेड, एक मिनट अब है सेम थिंग, ही विल बच्चों again not be counted in the upper limit of 200, क्योंकि अभी तुम्हारा दूसरा कंडीशन क्या है, एक्स एम्प्लॉय है और मेंबर है, हाँ या ना? Let me give you very very odd example, ठीक है, एकदम बहुत ऑड एग्जांपल देता हूं मैं तुमको, चलेगा? अब ध्यान देना, ठीक है। 2016 में बच्चों मिस्टर ए ने शेयर्स लिए, परचेज शेयर्स, तो मेंबर बन गया, ओके, परचेज शेयर्स लिख रहा हूं मैं, परचेज शेयर्स।
ऐसे बच्चों मेंबर बना था, ठीक है। 2018 बच्चों उसने जॉब ले ली वही कंपनी में of whatever Z limited, okay. Employee, he became बच्चों एम्प्लॉय ऑफ Z limited, हाँ या ना? Is he a member as on that day also? हाँ, he still a member, ठीक है एवरीबॉडी, अरे हाँ या ना? और 2000 बच्चों 22 में again same example, resigned from job and retained shares. बताओ बच्चों क्या होगा केस में, will be counted और not counted in the upper limit of 200? Counted और not counted in the upper limit of 200? सभी लोगों ने क्या बोला? Okay, he is counted in upper limit of 200। क्यों बच्चों? अच्छा तुम मुझको ही पूछ रहे हो क्यों? हाँ मैं बताऊंगा ऑब्वियसली आंसर, बिकॉज अब ये केस में बच्चों एम्प्लॉय और मेंबर है, बट उसके बाद शेयर्स तभी नहीं आए हैं जब वो एम्प्लॉय था। कुछ समझा? ऊपर से गया। उसके बाद शेयर्स तब आए जब वो एम्प्लॉय भी नहीं था। समझा फर्क दोनों में? नहीं समझा। 2016 में क्या केस है? What is he? Is he an employee in 2016? मैंने दिया ऐसा? नहीं दिया। He just a share holder. नहीं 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 नहीं, अब है he has not received after resigning, वो वाला केस नहीं बोल रहा हूं मैं, वो तो पहले मेंबर बन गया, ठीक है एवरीबॉडी, पहले मेंबर बन गया, उसके बाद उसको जॉब लगी और उसके बाद में छोड़ दिया job, correct. So 2016 only job, 2018 job and obviously was already member, and 2022 में बच्चों is only member not employee. तो look at the wordings in the law, okay, ध्यान देना। A person, look at this wording, कितना अच्छा wording, person who have been formerly in the employment, yes Aman, formerly मतलब पहले, were members of the company while in that employment, okay, and have continued to be members after the employment ceased shall not be included in the number of members. बच्चों मेंबर वो पहले ही बन गया था, तुम उसको बताओ ना, जब 2016 में ही बच्चों मेंबर बन गया था, समझ रहे हो कि नहीं, तभी उसके केस में वो एम्प्लॉय का कुछ नाटक था क्या उसका? नहीं था। तो is he counted that time itself? मतलब he was a normal member, he was a normal member ना बच्चों, आई गेटिंग माय पॉइंट? तो उसको एज ए नॉर्मल मेंबर तो उसको पहले ही काउंट कर लिया था हम लोगों ने, यस, तो will be counted henceforth also, उसका हम लोग एग्जेम्पशन नहीं देंगे बाद में। Understood everybody?
ठीक है, अरे हाँ, एंड लास्ट उसमें और एक एग्जांपल, यस अब तुम्हारा वाला एग्जांपल लेंगे अब, ठीक है, ध्यान देना। 2000 बच्चों 18 में ही वॉज एन एम्प्लॉय, ठीक है, 2020 में बच्चों okay he was no more an employ, उसने एम्प्लॉयमेंट छोड़ दिया। एंड 2000 बच्चों 22 में ही became a member. Counted और नॉट काउंटेड, इंक्लूडेड, मतलब वो तुम्हारा काउंट होगा, फिर से वही तुम्हारा ही इज काउंटेड बच्चों in the upper limit of 200। Because इसमें तुम्हारा कुछ कॉमन आ रहा है क्या? ड्यूरिंग एम्प्लॉयमेंट उसको शेयर दिए गए, वो आ रहा है क्या? नहीं, उसको शेयर बच्चों मिले भी रहेंगे मान लो at the time of retirement, job छोड़ने के बाद। यस ऑल ऑफ यू, समझा? तो ड्यूरिंग इज एम्प्लॉयमेंट बच्चों मेनली उसको शेयर मिलने चाहिए, उसके बाद उस, तो उसकी वजह से ही हम उसको एग्जेम्प्ट कर पाएंगे, वरना नहीं। क्लियर क्लियर ऑल ऑफ यू, समझे? हम्म। आगे बढ़े। हम्म। और क्या था? Two or more persons hold one or more shares, तो क्या हो जाएगा बच्चों? They will be treated as single members, है ना? एग्जाम्पल ध्यान देना, जस्ट थोड़ा ध्यान दो अभी यहाँ पे एवरीबॉडी। मिस्टर ए है, मिस्टर एंड मिसेस बी है, सी डी एक्सेट्रा। ओके, मैं आप लिखता हूँ नंबर ऑफ शेयर्स, है ना? मान लो इसके पास 10 शेयर्स है, इसके पास 50 शेयर्स है, इसके पास वट एवर 25 शेयर्स है और इसके पास 100 शेयर्स है। तो नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हुए? मतलब Mister A is counted how many times? मतलब as a member, not as voting rights, as a member. वो अकेला ही बच्चों, हाँ या ना? Correct. Mister and Mrs B also one, C also one and D also one. बात समझी? कुछ फर्क पड़ रहा है? बिकॉज ऑफ वोटिंग राइट्स, मतलब because of number of shares हमारे के मेंबर बढ़ रहे हैं क्या? एब्सोल्युटली नहीं। नहीं समझा? मैंने नंबर ऑफ मेंबर्स बोला, मैंने, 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 मैंने नंबर ऑफ वोटिंग राइट्स बोला क्या? नहीं। कितने मेंबर है? अगर ये, ये तुमको फिलहाल एग्जांपल दूं तो दरअसल तो 4 मेंबर ही और कुछ नहीं है खास। तो किसी के कम है या किसी के ज्यादा शेयर है, उससे थोड़ी ना तुम्हारे नंबर ऑफ मेंबर्स कम या फिर ज्यादा हो रहे हैं, है ना? अब किसी के पास अगर प्राइवेट कंपनी, एक बंदे के पास 80% है, दूसरे के पास उसे 20% है, हाँ या ना बच्चों? तो मेंबर कितने हैं? 2 ही है ना पर, समझा ना? तो मिस्टर ए भी एक बार गिना गया, ओके, मिस्टर मिसेस बी दोनों मिला के एक ही माने जाएंगे, क्लियर? सी भी एक, डी भी एक। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स बच्चों, number of shares doesn't is not impacting number of members in the company. Yes, voting rights obviously अलग अलग है। Clear clear all of you?
बात समझी? आगे जाऊं मैं? चलो गुड। हाँ, तुम्हारा ये एग्जाम्पल 69 प्रमोटर, ओके, अब मींस अ पर्सन, ठीक है, मींस फिर से बच्चों एकदम क्लियर कट डेफिनेशन है, मींस अ पर्सन। आगे जाऊं मैं? हम्म, इधर भी बच्चों तुमको ये दिखेगा ही नहीं वर्डिंग्स, ऐसे wordings, pre incorporation and this and that, okay, check करो, who is named as such in the prospectus, okay, और इन द एनुअल रिटर्न। मतलब बच्चों जो भी तुम्हारा फॉर्मेट, हमको फॉर्मेट नहीं, फॉर्म्स भरने हैं, फॉर्म सबमिट करने लोगों को, प्रोस्पेक्टस हो गया, prospectus will be again public information, then तुम्हारा एनुअल रिटर्न हो गया सेक्शन 92, तो वहां पे जो भी जगह है ऑफ राइटिंग प्रमोटर, तो जिन जिन लोगों का नाम वहां पे लिखा गया रहेगा as a promoter, he is part of section 269, मतलब प्रमोटर फॉर कंपनीज एक्ट। दूसरा, अगर पोजीशन नहीं तो भी देखो बच्चों, चेक करो, who has control over the affairs of the company, मतलब डायरेक्टली और indirectly as a shareholder, okay, तुम्हारे पास ज्यादा है शेयर्स, तुम्हारे पास कंट्रोल है, और एज अ डायरेक्टर, एमडी <clears throat> वगैरह हो कंपनी के, मैनेजिंग डायरेक्टर, और एनी अदर रीजन, चेक करो कितना वाइड डेफिनेशन है। If you have control because of any any arrangement, agreement, contract also, okay, तुम्हारा कंट्रोल है बच्चों बिजनेस डिसीजन का, कोई कंपनी का तुम प्रमोटर माने जाओगे। अदरवाइज का मीनिंग क्या है? अदरवाइज तुम्हारे पास कोई डेजिग्नेशन है या नहीं है, फिर कोई रीजन भी है या नहीं है, है ना? You have control over the affairs, you are a promoter. Point number C, company में फिर से तुम्हारे पास कुछ भी होल्ड नहीं है, ना ही तुम्हारे पास शेयर्स है, ना ही तुम डायरेक्टर हो, ना ही तुम्हारे पास कॉन्ट्रैक्ट है, ना ही तुम्हारे पास कोई अग्रीमेंट है कि तुम्हारे पास कंट्रोल आने वाला है, but you are able to control the BODs. कैसे लिखा है बच्चों, चेक करो। In accordance with whose advice, directions or instruction the BODs are accustomed to act. उनको आदत है बच्चों, they are accustomed to act, उनकी आदत है, अदरवाइज उनके वो रिस्पेक्ट है कि हम इनकी हमेशा सुनते हैं, भले जो भी सीनियर रहेगा उसके पास कोई शेयर्स रहेंगे नहीं रहेंगे कंपनी में, तो भी उनकी अगर सुनते हैं, the BODs are listening to that person, that person must will be treated as promoter. Clear? यहाँ पे दिया तुम्हारा, he takes undertakes initiative of incorporating a company, he signs MOA, AOS, कुछ दिया यहाँ पे डेफिनेशन में? बिल्कुल भी नहीं। सो वेरी टेक्निकल डेफिनेशन। क्या क्या था बच्चों? पहला वाला क्या है तुम्हारा, जिसका नाम लिखा गया है एज अ प्रमोटर, पर कहाँ पे? एनुअल रिटर्न या फिर कौन सा तुम्हारा प्रोस्पेक्टस। दूसरा, he has control over of the business of the company, कैसे? Because of being a majority shareholder और अ डायरेक्टर और एनी अदर रीजन। तीसरा, BODs is accustomed to listen, और listen means act as per the instruction of this person, वो भी तुम्हारा प्रमोटर है। पर वेरी इंपॉर्टेंट तुम्हारा इसमें एक्सेप्शन, वेरी इंपॉर्टेंट।
Provided that nothing in this clause, sub clause C, ये वाला पॉइंट, बोर्ड बच्चों जिसकी सुनती है, है ना? So nothing, provided nothing in sub clause C shall apply to a person who is acting merely in a professional capacity. Any example you can think of? मतलब BOD, और यहाँ पे मान लो कोई प्रोफेशनल है, है ना? यस, ठीक है भाई, करेक्ट। इसने एडवाइस दिया तो ऑब्वियसली बोर्ड तो सुनेगी ना उसकी, है ना? हमारा CA, CS, lawyer, bankers, solicitors, all of that. Yes, चलिए, because they are working in the professional capacity, भाई उनको प्रोफेशनल फीस मिलने वाला है बस। तो दे अब try to understand, look at this point number C, if you तुमने नोटिस किया तो इधर क्या बोला, बोर्ड जिनकी सुनता है, बोर्ड जिनकी सुनता है, तो ये तुम्हारा क्या है बच्चों, ये बोर्ड जिनकी सुनता है वो प्रमोटर। अरे but if that advice is given in professional capacity then obviously they are not a promoter. उनको भी, उनको भी चिपका दो, फिर कोई एडवाइस ही नहीं देगा फिर प्रोफेशनल। तुमने एडवाइस दिया था उसकी वजह से बोर्ड ने ऐसा किया इसलिए तुम जिम्मेदार, नहीं नहीं नहीं। Okay, so if given in the professional capacity, तो लॉयर्स है ना, तुम्हारे C A, C S, C M A जो भी रहेंगे, ओके, एक्सपर्ट्स कुछ भी रहेगा। Okay everybody, whether under Companies Act और नॉट अंडर कंपनीज एक्ट, कुछ भी एडवाइस दिया रहेगा, board are listening to them. Okay, professionals, तो प्रोफेशनल को बच्चों हम नहीं मानेंगे, ठीक है ना, as promoter. It is an important exception बच्चों, इट इज, हाँ याद रखना, समझे ऑल ऑफ यू। आगे बढ़े। प्रोस्पेक्टस तुम्हारा कुछ खास नहीं है, मतलब वो जब प्रोस्पेक्टस का चैप्टर करेंगे तो उसमें हो जाएगा। आगे जाऊं मैं, पब्लिक बच्चों is not, which is not private, and तुम्हारा उसमें क्या, वो कैपिटल का तो तुम्हारा पॉइंट हट चुका है, बट इसमें फिर से इंपॉर्टेंट क्या है, सब्सिडरी ऑफ अ पब्लिक, याद है ना, sorry, subsidiary of a public company is a deemed to be public company, हाँ या ना? आई थिंक एग्जाम में तुमको बहुत बार पूछता हूँ शायद मैं बच्चों, पब्लिक कंपनी बच्चों कैन होल्ड पब्लिक कंपनी, हाँ या ना, no doubt about it, but public company holds private company, हाँ यस एवरीबॉडी, तो क्या हो जाएगा, दिस इज सब्सिडरी ना, private company subsidiary will be deemed to be a public company. होगा क्या, it will not get all the rights of बच्चों पब्लिक कंपनी, बट एटलीस्ट मतलब no more exemptions of private company, हाँ या ना बच्चों?
कुछ समझा कि नहीं? इवन इफ ऑन पेपर बच्चों, मतलब हम लोग <coughs> प्राइवेट कंपनी का बच्चों एमओए एओए अमेंड नहीं कर रहे हैं हम लोग, कुछ समझ रहा है कि नहीं? हम प्राइवेट कंपनी का बच्चों एमओए एओए अमेंड नहीं कर रहे हैं, है ना? <clears throat> बट उसके जो एग्जेम्पशंस आते हैं प्राइवेट कंपनी के, बहुत सारे हम लोगों बच्चों पास बच्चों हम लोगों ने अपने देखा कंप्लायंसेस, बहुत सारे कंप्लायंसेस बच्चों हम लोग एग्जेम्प्ट करते हैं प्राइवेट कंपनीज और तुम्हारे इसको भी, किसको, स्मॉल कंपनीज को। Are you getting my point और नो? तो एग्जेम्पशंस हट जाएंगे, समझा? The exemption will be removed. जो भी प्राइवेट कंपनीज को एग्जेम्पशन मिलते हैं कि हाँ ये कंप्लायंस तुम्हारे ऊपर एप्लीकेबल नहीं, वो कंप्लायंस तुम्हारे ऊपर एप्लीकेबल नहीं, रोटेशन ऑफ ऑडिटर्स रहेगा या फिर तुम्हारा एक्सबीआरएल का कुछ रहेगा, कुछ भी रहेगा, ओके, व्हाट एवर इट इज, तो those exemption will not be allowed, मतलब तुमको भी वो कंप्लाई करना पड़ेगा। समझे बच्चों, all of you, are you getting my point और नो? हम्म, बोलो, चेक करो। Okay, subsidiary of a private, subsidiary of a public, of a public company, okay, will be deemed to be public company for the purposes of this act, even where such subsidiary continues to remain private in its AOA. तो ऑन पेपर बच्चों MOA, AO उनका अभी भी वैसे के वैसे ही as a private company. Companies Act के लिए बच्चों वो हम लोग डीम्ड पब्लिक मानेंगे। तो such deemed company will not be allowed to avail exemptions जो बच्चों प्राइवेट कंपनी के लिए मिलते हैं। यस चलिए, हाँ है ना? एक टाइम पास एग्जाम्पल बच्चों यहाँ पे चेक करो क्या देख के रखा उन्होंने। A private limited is a wholly owned subsidiary of AB limited. तो पब्लिक यहाँ, ये तुम्हारा पब्लिक है ना, so I am writing AB limited is public, उसकी बच्चों सब्सिडरी ए प्राइवेट लिमिटेड। तो ऑन पेपर बच्चों अभी भी वो ए प्राइवेट लिमिटेड ही, उसका नाम थोड़ी चेंज कर देंगे हम उसको ए लिमिटेड, नहीं। बट ऑन पर होगा क्या, कंपनी लॉ के लिए बच्चों प्राइवेट लिमिटेड का, प्राइवेट लिमिटेड के, प्राइवेट कंपनीज के कोई भी एग्जेम्पशन आप ए नहीं ले सकती, समझा all of you? Clear clear? Akshata okay, Sakshi, Nidhi, Abhay, Aman, all of you good. PFI छोड़ो, ये छोड़ो, वो छोड़ो, रेड पार्टी हम लोग करेंगे, ठीक है, नो प्रॉब्लम, ये भी अच्छा है, वो भी अच्छा है। रिलेटिव तुम्हारा डेफिनेशन ऑडिटर के लिए भी काम में आता है, सिक्योरिटीज भी ठीक है। हम्म, स्मॉल छोटू कंपनी, अमेंडमेंट, स्मॉल कंपनी दो और बीस था तुम्हारे लिए बच्चों, बताओ दो और बीस था ना तुम्हारे लिए, अब तुम्हारा चार और चालीस है, ठीक है, यहाँ पे मैंने चेंज नहीं किया है, but yes it is now बच्चों चार और चालीस।
चार एंड चालीस। ठीक है बच्चों, कितना घटिया किया मैंने, अच्छे से करो। हम्म। ठीक है everybody. So small small question let me ask you. Small company है ना, small company is a permanent status, yes और नो? मतलब once a small company, a company is always small company, हाँ या ना? दो ही ऑप्शन है तुम्हारे पास। Okay Aman, all of you others, small company is a permanent status, yes और no? Absolutely not, absolutely not. तुम एक साल स्मॉल हो, दूसरे साल स्मॉल नहीं, एक साल स्मॉल हो, दूसरे साल स्मॉल नहीं, ऐसा चलता हो सकता है। It depends on year to year basis. इसके ऊपर क्वेश्चन आया है एमसीक्यू में, इसलिए मैं, मैंने वो केस किया है। ठीक है, you don't incorporate yourself as small company, फिर जब मन चाहा तब छोड़ दिया, जब मन चाहा तब ले लिया स्मॉल कंपनी, नहीं। इट डिपेंड्स ऑन बच्चों इंपॉर्टेंट व्हाट, तुम्हारा पेड अप कैपिटल या फिर प्रीवियस ईयर का टर्नओवर। प्रीवियस ईयर का बच्चों क्या टर्नओवर। अरे हाँ या ना एवरीबॉडी क्लियर? सो चेक करो, small company means a company other than public company, वो हम लोग करेंगे, ठीक है, जिसका paid up has been not more than बच्चों कितना, चार करोड़, चार करोड़ से ज्यादा नहीं है, ओके फिलहाल के लिए। हाँ ठीक है, ठीक है, ओके साक्षी, हम्म, वो बाकी का लिमिट छोड़ दो, दस करोड़ वगैरह वो छोड़ दो। एंड इंपॉर्टेंट, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होने चाहिए। टर्नओवर तो immediately preceding financial year doesn't exceed forty crore बच्चों, तुम्हारे नोट्स में तुम्हारे पास दो करोड़ बीस करोड़ रहेगा, make it four and forty now, okay. अरे हाँ या ना, तो ध्यान देना बच्चों, twenty one twenty two, twenty two twenty three, twenty three twenty four, okay. Paid up capital <coughs> उसको अपन चेंज नहीं करते, वन करोड़ वन करोड़ वन करोड़, ठीक है। तुम्हारा ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू में बच्चों उसका इनकॉर्पोरेशन, डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, मतलब इनकॉर्पोरेशन है ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू में, that means it is the first year, समझा? अब ध्यान देना, अभी तुम्हारा क्या है वो four crore and forty crore, small company, common sense, बड़ा वाला अमाउंट बच्चों टर्नओवर का रहेगा, ये तुम्हारा पेड अप कैपिटल, समझा? अभी के लिए एप्लीकेबल जो है रिसेंट में, ओके, फ्रॉम मई ट्वेंटी थ्री। हम्म, टर्नओवर बच्चों मान लो है तुम्हारा sixty crore, then thirty crore, and then whatever fifty crore, does not matter, हाँ या ना? Whether small, that is a question for twenty one twenty two.
बोलो हाँ या ना। गुड आंसर निधि। सब लोग बोलो। अमन, अभय, एंड है बेटा, एंड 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 है कंडीशन, दोनों सेटिस्फाई होने चाहिए। Okay, I repeat the question. 21-22 में कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है, एक ही कंपनी की बात करूं मैं, there is one company only, ठीक है, एक ही कंपनी है जो 21-22 में इनकॉर्पोरेट हुई है, और उसके मैंने तुमको तीनों सालों का पेड अप कैपिटल भी दिया है और टर्नओवर भी दिया है, ठीक है एवरीबॉडी। इट इज बच्चों a small company even in 21-22 because it is incorporate ये साल में, तो उसके तो पेड अप कैपिटल तो बच्चों अपना 5 करोड़ से नीचे है, बट टर्नओवर 21-22 का कितना बच्चों 40 करोड़ के ऊपर है, तो भी स्मॉल है। क्यों? बिकॉज टर्नओवर हम प्रीसीडिंग ईयर का चेक करते हैं। अरे हाँ ना, और प्रीसीडिंग ईयर में कंपनी है क्या? नहीं है, तो कितना मानेंगे टर्नओवर? जीरो। हाँ या ना, इसलिए वो स्मॉल है। टर्नओवर के लिए बच्चों पिछला साल तम दे। अब आओ बच्चों 22-23 में, अब है बोलो 22-23 में पेड अप, इसलिए मैंने जानबूझ के बच्चों 4 करोड़ से नीचे रखा है। The turnover is only 30 crore, but is it a small company now? No, no, नहीं, never. Why? Because बच्चों प्रीवियस ईयर का क्रॉस हो गया ना तुम्हारा, समझा कि नहीं? 40 करोड़ से ज्यादा। अमेंडमेंट की बात करो अब, पहली बात तो 20 करोड़ के ऊपर इसलिए नहीं बोल रहा हूं मैं। The now the now the limits are 4 and 40, yeah, not 2 and 20. Clear clear? Hmm. And what about 23 24? It is not. मैं सॉरी, मैंने क्या बोला? हाँ, it is a small company. It is बच्चों स्मॉल कंपनी। क्यों? क्योंकि पिछले साल का टर्नओवर 40 करोड़ से कम है और तुम्हारा करंटली बच्चों पेड अप कैपिटल 4 करोड़ से कम। तम दे ऑल ऑफ यू, यस गुड। वो प्रियांशु को क्या हुआ है, है कि नहीं? मतलब किसी के कांटेक्ट में प्रियांशु? ओके, मैं डीओआई लिखा, मैं ईयर ऑफ इनकॉर्पोरेशन लिख देता हूँ, ठीक है, that is your year of incorporation.
ईयर ऑफ इनकॉर्पोरेशन, ठीक है, आगे बढ़े। अब ध्यान देना बच्चों, तुम्हारे पांच या छह है वो लोग जो अलाउड नहीं है एज स्मॉल कंपनी, ठीक है, important, not allowed as small company. सबसे पहला तुम्हारा पब्लिक कंपनी अलाउड ही नहीं है। तुमको जान उसके बच्चों क्वेश्चन देंगे लोग यार, और तुमको नाम में ना you to be very careful, X limited दिया है, एबीसी लिमिटेड दिया है, यू टू अंडरस्टैंड वो पब्लिक कंपनी। तुमको जानबूझ के बच्चों टर्नओवर और पेड अप तुम्हारा लिमिट्स के अंदर डालेंगे और डाल देंगे एक नाम तुम्हारा पब्लिक कंपनी, हाँ या ना, या फिर नाम में तुमको समझेगा पब्लिक कंपनी। दूसरा बच्चों क्या, इधर होल्डिंग या फिर सब्सिडियरी अगर है तो, है ना, तो होल्डिंग लिखो या सब्सिडियरी लिखो, चलो उसका अलग कंडीशन डाल दिया तो भी चलेगा, ठीक है एवरीबॉडी। हम्म, अगला स्पेशल एक्ट वाला company, special act govern by, yes Akshata correct, and last तुम्हारा section eight company. Special act वाला कौन सा, इंश्योरेंस, बैंकिंग, इलेक्ट्रिसिटी, है कि नहीं? और कुछ बचता है तुम्हारा? दे विल बच्चों not be treated as a small company. ठीक है नहीं? हम्म हम्म हो गया, वही हो गया तुम्हारा। तो पहला वाला तुम्हारा कौन सा नहीं हो सकता, other than public company, public company not allowed, then holding या फिर सब्सिडरी, देन सेक्शन एट या फिर बच्चों any other company which is governed by any special act. Clear और नो बच्चों? अरे बोलो हाँ, समझे? स्मॉल कंपनी के भी अपने फायदे हैं, बट उसमें हमको जाने ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है, बट इंपॉर्टेंट है बच्चों से क्वेश्चन आता है, स्मॉल कंपनी के ऊपर क्वेश्चन आता है। Okay all of you, so again one more time, what is small company? Any company which is not a public company, जिसका पेड अप कैपिटल चार करोड़ से नीचे है एंड प्रीवियस ईयर का टर्नओवर चालीस करोड़ से नीचे है, कर ईयर है कि नहीं बच्चों? एंड कौन कौन नहीं बन सकता तुम्हारा स्मॉल कंपनी? पब्लिक कंपनी हो गया, holding company, subsidiary company, section company and any company govern by special act. Yes all of you, समझा? आगे बढ़ो। Very simple example let me give you. चलो, Good Limited is a company registered under company 2013 with a paid up capital only 10 lakhs. अले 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 चिंदी कंपनी है तो छोटू कंपनी, छोटू 10 lakhs and turnover of बच्चों just 2 crore of the preceding year. Is it a small company? है ना? हाँ या ना? ओके निधि, अब भाई या ओके अमन, अक्षता, नहीं सुधरोगे तुम लोग कभी, है ना? साक्षी।
आज मजा ही मजा है ना, दो घंटे में तुमको ऑलमोस्ट क्या कर रहे थे और क्या कर रहे हो ऐसा लग रहा है शायद, आई डोंट नो, या फिर कितने ध्यान देना चाहिए लॉ में ऑनेस्टली, या फिर maybe, maybe speed is also little bit high शायद, वैसे भी हो सकता है, but still that kind of reading is required. Nidhi is performing quite good. Nidhi अच्छा तुम्हारा, मतलब ध्यान अच्छा तुम्हारा, बाकी लोगों भी करना ही पड़ेगा ऑब्वियसली, है ना? यस क्लियर ऑल ऑफ यू। और शायद भूल भी गए रहोगे, वो भी बात, वो बात भी हो सकती है, that is also fine. But भाई मैं तुम्हारा यहाँ पे बेसिक कवर करा के दे रहा हूँ, क्लैरिटी, है ना। जो क्यू एंड ए है, question answers, question answers, question answers, question answers, question answers, वो अगर तुम्हारे पास स्कैनर रहेगा, कंपाइलर रहेगा, बेस्ट है। M T P, R T P, P Y Q बच्चों चालू करो। हाँ साक्षी, तो आंसर आने में टाइम इसलिए लग रहा है, प्रैक्टिस चाहिए उसके लिए, है ना बच्चों, उसके प्रैक्टिस चाहिए, प्रैक्टिस से ही तुम्हारा स्पीड बढ़ेगा ना बच्चों, है कि नहीं? हम्म, थोड़ा सा ही बचा है, कर लेते हैं इसको थोड़ा सा, ओके चलेगा, एक आध दो point. The chapter not yet over fully from my point of view, हम क्यू एंड ए करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर्स, बट एक आंसर बच गया, आई थिंक वो कर लेते हैं फिर, उतना ही बचा है सब्सिडरी, या जो इंपॉर्टेंट की बात कर रहा हूं मैं। Then maybe in the next lecture, अगला लेक्चर में फिर हम लोग फिर स्टडी मटेरियल भी देख लेंगे, ओके। आरपीटी करने का, अपने रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन करना है आरपीटी, तो उसके लिए रिलेटेड पार्टी देखना पड़ेगा एक बार, चलेगा? वरना फिर से बोलोगे सर ये कवर नहीं किया, वो नहीं कवर किया, करना तुमको भी बहुत सारा है वैसे, है ना। आगे बढ़ो, सब्सिडरी। सब्सिडरी बच्चों बनने के भी दो तरीके, ओके। पहला वाला यहाँ पे लिखेंगे voting rights more than fifty percent, law में लेके आए वन हाफ, तो सेम थिंग, ठीक है। दूसरा तरीका वही मैं कह रहा हूँ, विदाउट वोटिंग राइट्स भी बच्चों सब्सिडरी कंपनी बन सकती है, वो just like associate company, okay. Controls, composition of BOD, ठीक है। कंपोजिशन का मीनिंग समझता, कंपोजिशन स्कीम की बात नहीं कर रहा हूं मैं, बट कंपोजिशन मतलब द क्या बोलते हैं उसका अंदर का जो भी जितने भी लोग हैं, ओके, कंटेंट, कितने बीओडीज वगैरह है, तो किसको रखना है किसको नहीं रखना, ओके एवरीबॉडी।
कंट्रोल्स कॉम्पोजिशन, कौन रहेगा कौन नहीं रहेगा। <coughs> आगे बढ़ू मैं, ध्यान देना। तो मोर देन 50% का तो तुम्हारा हो गया ना, वो तो तुमको लेफ्ट वाला तो ये तो समझता तुमको, उसका कोई टेंशन नहीं है। 50.1 पे भी तुम्हारा होल्डिंग सब्सिडरी बन जाता है, वो अपन ने देखा था स्टार्टिंग ऑफ द लेक्चर में आज, ठीक है। मैं इसकी बात कर रहा हूँ कंट्रोल्स कंपोजिशन बीओडी, मतलब तुम्हारे पास under then agreement some reason, तो let us reason is what, under an agreement, तुम्हारे पास कॉन्ट्रैक्ट है कि तुमको दिया है ये कंपनी प्रोफेशनली तुम चलाओ, ये कंपनी तुम प्रोफेशनली चलाओ, इन्वेस्टर्स ने बोला, ओके, जिसको लात मारना है मारो, जिसको नहीं रखना है रखो। एलॉन मस्क ने बच्चों लात मार दिया, I am just giving you example, चल तू फायर, तू भी फायर, तू भी fire, you are fired, you are fired, you are fired, okay. तो let us say, now pay attention, let us say बच्चों there is B limited, okay everybody, हाँ अब ध्यान देना। अब now any reason, okay, I am just telling you, A limited, मैं इस बेचारे को ऐसे लिखता हूँ, हाँ, होल्ड्स 0% वोटिंग राइट्स, समझा, ताकि तुम्हारे दिमाग में क्लियर हो कि अलग अलग सिनेरियोस बन सकते हैं। A holds no shares in B, okay okay ठीक है, ये भी ठीक है। बी लिमिटेड के पास, I am just giving example बच्चों, 7 डायरेक्टर्स है, 7 7 7 7 7 7, ठीक है, 7 डायरेक्टर्स है। और बच्चों ए को पावर दे के रखा है बी के ओनर्स ने, बी के ओनर्स ने बच्चों पावर दे के रखा है कि तुम हमारे कंपनी में हमेशा 2 डायरेक्टर तुम चुनोगे। कुछ समझा कि नहीं समझा? 2 डायरेक्टर बच्चों अपॉइंट कौन करेगा? ए लिमिटेड, समझे? यहां तक समझ रहा है ऑल ऑफ यू? तो बी ने पावर देके रखा ए को, बी कंपनी बी लिमिटेड के मेंबर्स ओनर्स ने ए लिमिटेड को बच्चों ए लिमिटेड को पावर देके, हमारे कंपनी के साथ में से 2 डायरेक्टर्स हमेशा आप चुनोगे। क्लियर? वेदर बच्चों B limited becomes a subsidiary? Answer is no. मजा आता है मुझको ऐसे खेलने में, ठीक है, ये तुम्हारे को तुमको छेड़ने में बहुत मजा आता है मुझको ये सब, ठीक है। आंसर बच्चों नो, नहीं, क्योंकि दो डायरेक्टर से दो डायरेक्टर से बच्चों फर्क नहीं पड़ता। ओके, बी लिमिटेड इज बच्चों not a subsidiary. I tell you the reason also. Okay, not a subsidiary. Okay, 4 out of 7, 5 out of 7, 6 out of 7, 7 out of 7. मैं तुम्हारा बच्चों ये तुमको पढ़ा ही नहीं तुम लोगों ने, ऐसा लग रहा है मेरे को अभी तो फील आ रहा है मेरे को।
क्या समझे तुम लोग मुझको बताओ। हाँ Aman, very good, good good good. अब तुम बोलोगे इक्वल नंबर से रहा तो आठ डायरेक्टर, चार हुआ तो, तो चार आउट ऑफ आठ is not a majority ना। ओके, अगर मैंने इवन नंबर भी रखा तो ठीक है। What did you understand बच्चों आउट ऑफ दिस एग्जांपल? कि तुम्हारे पास मेजोरिटी या फिर ऑल, मतलब मेजोरिटी या फिर ऑल डायरेक्टर्स का कंट्रोल आना चाहिए। हाँ, कंट्रोल ऑन ऑफिस तो कंट्रोल ऑन बीओडी, समझा क्या? मजा आ रहा है क्या मुझको बताओ? क्लियर लियो? हम्म, तो let us again first read. मैंने तुमको मैंने केस समझाया, पर let us read the law. Law पढ़ के और वो तुम तभी लग-, लिख पाओगे जब तुम पढ़ोगे बच्चों, ठीक है ना। मेरा काम तुमको फिलहाल तुम्हारे कंसेप्ट क्लियर करवाना है, तुमको ये इज्जत में पढ़ना है। I hope you know that, है ना। एक बार तो पढ़ना है तुमको अच्छे से कि आज जो सर ने समझा वो समझा के मुझको आज, बट अभी तुम जब पढ़ोगे अगली बार, let us if you, even if you put one more hour now, fast हो जाएगा वो, है कि नहीं बच्चों? या फिर let us से अगर कल शाम को अपना फिर से बैच रहेगा तो कल सुबह मॉर्निंग में you again take out one hour and read this quickly, isn't it? हो जाएगा तुम्हारा फटाफट, एक घंटे के अंदर सब कुछ रिवाइज करके हो जाएगा आराम से, है कि नहीं? चलो, सब्सिडरी कंपनी और subsidiary in relation to any other company means a company in which the holding company, क्या टाइम पास है ना, controls composition of BODs. Can you see here और कितना बड़ा इंपॉर्टेंट बच्चों ये और है कि नहीं? कंट्रोल्स कंपोजिशन बीओडी, बात खत्म, स्टोरी खत्म। वोटिंग राइट कुछ बोला है वहां पे, वो वाले सेंटेंस में वोटिंग राइट कुछ नहीं बोला है ना, वोटिंग राइट आगे देके रखा है, कंट्रोल्स कंपोजिशन बीओडी, समझा क्यों? वो आगे आगे जाके आएगा। या फिर एक्सरसाइज बच्चों more than one half of the one half of the total voting power, ये भी स्टोरी आगे अगला बच्चा है, इधर एट इट्स ओन और together with one और मोर ऑफ सब्सिडरी, ये भी स्टोरी अपने को करना है वैसे, ठीक है, वो करेंगे। Let us focus again on the first part. Explanation. The composition of BOD shall be deemed to be controlled by another company if the other company by excess of some power, any power, any power मतलब agreement, contract, accessible by it at its discretion. Discretion मतलब choice, option, can appoint or remove, okay, appoint or remove all or majority of the directors. समझ रहा है बच्चों? All or majority of the directors, appoint or remove. So composition मतलब क्या? Appointment and removal also, हम लोग दोनों उसको मानेंगे, समझा? एवरीबॉडी ओके लियो, है ना? बाद में I hope तुम लोगों ने बहुत सारे वो स्टार्टिंग दूसरे वाले एग्जांपल किए रहेंगे। I just give you example, एक स्टार्टिंग में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड देता तुमको मैं, तो देख लेंगे हमको कितना समझता है।
ठीक है, एक ही मिनट, टाइम वैसे हो चुका है बट ठीक है यार, कंसेप्ट चल रहा है ना। ए होल्ड्स बच्चों बी, ठीक है, A also holds C, C limited, okay, C holds, not holds, वो जितने शेयर्स वो all of that I will tell you, and B also बच्चों होल्ड्स डी, ओके, कितने शेयर्स पे attention now. Akshata okay tell your A holds C 60%, A holds in B 70%, चलता। C holds in D 40% and B holds in D 20% and A holds in D बच्चों 0%। मैंने जानबूझ के दिया वो A holds in D बच्चों नथिंग। तो पहली बात हम लोग यहाँ पे पहले फोकस करते हैं ए और सी में क्या संबंध है। ए और सी, ये तुम्हारा होल्डिंग, ये सब्सिडरी, यहाँ तक ओके, सब ठीक ठाक चल रहा है। ए और बी में क्या संबंध है, ये होल्डिंग, ये सब्सिडरी, यस अभय। बी और सी, बी और डी में कुछ है, यस, एसोसिएट बन जाती है वो, क्योंकि 20% से ज्यादा है फॉर एग्जाम्पल। और सी और डी में बच्चों क्या है, ये भी तुम्हारा एसोसिएट बन जाता है। बी और ए और डी में कुछ है क्या, एज सच डायरेक्टली कुछ भी नहीं है। तो बच्चों डी क्या लगती है ए की, ये तो मतलब ब्लड रिलेशन चल रहा है यहाँ पे, मान लो कुछ लगता है या नहीं लगता है, बाकी तो वही है, A holds nothing. Okay, all of your answer Akshata, Sakshi अगर तुम हो तो। यूट्यूब पे भी आज कोई है शायद ऑनलाइन। डी लिमिटेड ए की क्या लगती है, डी बच्चों ए की सब्सिडरी लगती है। और यहाँ पे तुम you can use the word deemed यहाँ पे। What is the reason? The reason is D में बच्चों डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली मोर देन वन हाफ कैसे is controlled by A limited on its own और through any of its one और any more than one subsidiary also. नहीं समझा या समझा? अब अमन, निधि, अक्षता, साक्षी समझ रहे हैं? सब्सिडरी का सब्सिडरी तो होता ही है, वो तो है, है ना। बट अगर यहाँ पे देखो एग्जांपल में सब्सिडरी का सब्सिडरी नहीं है, सी का सब्सिडरी डी नहीं है, बी का सब्सिडरी डी नहीं है, बट सब्सिडरीज मिला के एक सब्सिडरी बन रहा है, है ना।
One more example I give you, मुझे तो, मुझे तो लगा काफी इजी है बच्चों ये तो तुम्हारे लिए। A holds B 60%, ठीक है, and B holds C 55%. A holds nothing in C, हाँ या ना, समझ रहे हो क्या? A और B holding subsidiary, B और C holding subsidiary, ये भी समझा ना? A और C बच्चों क्या होल्ड नो शेयर्स, ये भी तुम्हारा डीम्ड होल्डिंग, तो ऑब्वियसली मतलब A is deemed holding of C, C बच्चों डीम्ड सब्सिडरी, समझा कि नहीं बच्चों? अरे बोलो हाँ, ठीक है यहाँ तक। I give you last example, चलो। A holds in B, uh, 40%, okay, A holds, थोड़ा सा ऐसा करते हैं अपन, in C 70%, चलेगा बच्चों? थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कर रहा हूं मैं एग्जांपल, मैं थियोरी में कुछ भी हो सकता है ना, है कि नहीं? एंड C बच्चों होल्ड्स इन B 15%, उप्स, है ना? A ने खुद होल्ड किया B में 40% ओनली, और A का C में होल्ड है और C का B में होल्ड है। तो बिटवीन A एंड C पे अटेंशन थोड़ा सा, होल्डिंग सब्सिडरी है, है, कर क्लियर कर। C और B में बच्चों कुछ नहीं संबंध बनता, C और B में कुछ भी संबंध नहीं बनता 15% से, बट बच्चों A now directly as well as indirectly, correct, effective बच्चों 55% बनता है, तो B is subsidiary of A. मजा आया बच्चों? आया ना? क्लियर डेलिया? ये नोट्स तुमको चाहिए या तुम तुम्हारा खुद का पढ़ लोगे, जो तुम्हारे पास है वो सफिशिएंट है? Because I don't recommend making notes by the way. ये जो चाहिए वो तो बस तुम्हारे समरी के लिए ठीक है, या जो तुम्हारे पास सामने टेक्स्ट बुक है ना, जो भी रहेगा उसके बाजू में तुम जो चिपकाते हो स्टिकी नोट से, उसके लिए ठीक है। I don't want you to study फिर से फ्रॉम दिस वगैरह, ठीक है? ये तुम्हारे बाजू बाजू में स्टिकी नोट्स को करने के लिए ठीक है। ओके एवरीबॉडी, समझा ना? बिकॉज होता क्या, जब तुम प्रॉपर लॉ पढ़ते हो ना, सेकंड टाइम फर्स्ट रीडिंग में टाइम करोगे तो प्लीज रीड द लॉ का पूरा वर्ड, है ना? ये बस तुम्हारे रिवीजन के लिए है, यू कैन रिफर जब भी तुमको चाहिए तो, but don't make this as the main source of understanding और रिविजन, ठीक है? साइड बाय साइड के लिए ठीक है, समझा?
All of you okay till here? मजा आया आज के लेक्चर में, काफी सारा कवर हुआ है, hope so. I take questions obviously in the next lecture also, और कुछ स्टडी मटेरियल भी रहेगा, मतलब आईसीएआई का स्टडी मटेरियल वो भी रेफर करेंगे। Then, uh, हाँ भाई, एंड, uh, क्या कह रहा था मैं, हाँ एक दो और सेक्शन बचे अपने करने के लिए, ठीक है, यस, सो करेंगे अपन, ठीक है। पर गलतियां करो तो कोई दिक्कत नहीं है, बट सुधारो गलतियों को, है ना बच्चों, that is more important, right. Focus on all the रो, रोज का, रोज का अच्छे से पढ़ा करो, जो भी तुम ग्रुप वन ग्रुप टू करो, जो भी कर रहे हो, अकाउंट्स, कॉस्टिंग, इनकम टैक्स, रोज अच्छे से पढ़ाई करो। अभी दो घंटा यहाँ पे किया, मुझको तो नहीं लग रहा दो घंटे में आपने कुछ टाइम पास किया है सच, you completely utilised. In fact और फास्ट स्पीड कर सकते हैं, बट फिर वो उसको ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। अब तुम खुद अगर बैठते थे पढ़ाई करने के लिए विद सो डिटेल, शायद तीन चार घंटा तुमको लग जाएगा for only for one chapter शायद। So I have done seventy percent work of first chapter, thirty percent still remains. What remains? Revision, reading that law, PYQ, MTP, वो सब तुमने चालू कर देना चाहिए। मतलब क्वेश्चन नंबर चैप्टर वन के कुछ भी क्वेश्चन आए तुमको बच्चों ये हो जाना चाहिए बच्चों, you should be able to at least understand कौन सा कंसेप्ट है, रीड the law चाहिए तो, एंड चेक मेरा आंसर मैच हो रहा है या नहीं, है कि नहीं बच्चों? क्लियर ले लिया? So I hope this session was helpful, है ना? That's it for today.